हेले अप्रिबान, मैं आशे करती हूँ, आप सभी ठीक होंगी, मैं काजल धामी, आप सभी का स्वागत करती हूँ आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के लिए सीटाग पेपर टू मैस्क का कम्प्लीट मैर्थन सेशन यहाँ पे लेके आई हूँ और अगर आपको पेपर टू मैस्क के लिए यहाँ पे एक तरीके से डाउट है कि आप किस तरीके से प्रेपरेशन करें, किस टाइप के कुशन आपके पूछ जाएंगे, तो इस मैरथन को आप यहाँ पे कम्प्लीट देखेगा और अगर आप paper to math की हाँ पर preparation कर रहे हैं तो आपका जो दूसर subject होगा वो main subject यहाँ पर science होगा अगर science की preparation नहीं की तो science की complete marathon मैंने आप लोगों के साथ share कर दी है description में आपको वीडियो के हाँ पर link मिल जाएगी साथे साथ comment section में भी मैंने सभी link से यहाँ पर लगा दी है अब चलिए आज का important session यहाँ पर शुरू करते हैं और एक-एक topic मैं आप लोगों के साथ यहाँ पर short में discuss करूँगी कि क्या important formula है क्या important concept है जो कि आपको माइन में याद रखना है और उसके बाद उन topics के हम previous year question यहाँ पर discuss करेंगे तो देखिए अगर आपने paper to math का previous year paper देखे होंगे तो आपको divisibility rule के question और LCM-HCF के दो type के question आपको देखने को मिलते हैं एक direct जिससे हम LCM-HCF निकालते हैं उस तरीके के question आपको देखने को मिलेंगे एक आपको इस तरीके से power based question यहाँ पर देखने को मिलेंगे तो दोनो type के questions किस तरीके से solve करते हैं मैं अभी आपके साथ discuss करूँगी तो एके करके इन दोनो topic के concept को पहले मैं आपके साथ discuss करती हूँ और अगर आपका एक concept clear है तो भी आप लोगों की एक revision हो जाएगी और इसके बाद मैं topic के साथ-साथ उनके previous question आपे discuss करते चलूँगी तो देखिए अगर मैं LCM और HCF topic के बात करूँ तो यहाँ पर अगर मेरे सामनी इस तरीके से 3-4 अलग-लग number दिये हैं तो इनका मुझे अगर LCM निकालना है तो मैं किस तरीके से निकालूँगी सबसे पहले हम 2 की table से इसे divide करेंगे 2 की table में 20 कितने बार में आता है? 10 बार में आता है अगर मैं इस रो में जितने भी number है उनको देखू तो कोई भी number आपके 2 की table में गी जाएगा तो यहाँ पर हम अब 3 की table से करेंगे 3 की table में 5 नहीं आता पर 3 की table में 15 आता है कितने बार में? 5 बार में तो मैंने यहाँ पर इस तरीके से लिख दिया अब यहाँ पर क्या आ गए? यहाँ पर आ गए 5 और 5 जो है वो सीधा अपनी table से जागे तो आपको अगर LCM निकालना है तो इसमें करना क्या है? इन सभी number को आपस में multiply करना है जैसे की 2 2s क्या होता है? तो आप कहींगे 4 होता है 4 3s क्या होता है? 12 होता है और 12 5s होता है 60 तो 60 इस question का क्या आ जाएगा? LCM आ जाएगा अगर मुझे इसे का ही HCF निकालना है इनी number का तो मैं HCF निकालूंगी कैसे? HCF मैं निकालूंगी सबसे पहले किसी 2 number को मैं यहाँ पर उठा लूँगी तो 20 और 30 में से 30 जो है बड़ा है तो मैंने यहाँ पर अंदर लिख दिया अब 20 जो है यह छोटा है तो मैंने यहाँ पर बाहर लिखा तो देखिए अगर मैं 20 के table पढ़ती हूँ तो दो बार में तो 40 आ जाएगा जो की बड़ा number है तो एक बारी में मैं इस तरीके से यहाँ पर भाग कर दूँगी तो यहाँ पर minus करके कितना आ जाएगा? यहाँ पर आ जाएगा 10 तो देखिए यहाँ पर यह जो 10 है इस 20 से छोटा है तो हम एक और divide का sign लगाएंगे और इस 20 को यहाँ जिससे पिछले बार divide किया था उसको यहाँ पर अंदर रखेंगे तो दो बारी में यह पूरा का पूरा कट जाएगा अब होता क्या है कि यह जो आपने division किया है इसमें last time जिससे divide किया है चाहिए step कितने भी लंबे हूँ last time जिससे divide करने का पूरा यह number कट गया उससे क्या करेंगे उससे तीसरे number को भी हम यहाँ पर भाग कर देंगे तो आपको पता है कि 10 की table में 60 कितने बार में आएगा यहाँ पे 6 बारी में आएगा तो यहाँ 10 एक ऐसा number है जिससे तीनों number divide हो जाएगे तो HCF कितना आगया है? HCF आगया 10 अब आप कहेंगे यह तो बहुत basic concept है यह हमें क्यों बता रहे हुए तो हमें आता है बट यह जो power based question है इसको यहाँ पे इसके concept को समझने में यह type आपको मदद करेगा कैसे मदद करेगा? अब देखिए paper में आपने कई बारी इस तरीके के previous question देखे होंगे जिसमें x, y, z की इस तरीके के value दी जाती है और कहा जाता है कि इनका LCM निकालो या HCF निकालो या फिर LCM HCF निकाल के दोनों को divide करो multiply करो इस तरीके के question आपके पूछे जाते हैं पर अगर मैं simple in numbers का LCM या HCF निकालना चाहूँ तो मैं कैसे निकालूँगी? तो देखिए आपको कोई Alexis solution करने की ज़रुवत नहीं है आप बस पिछले concept में एक बार यहाँ पर गौर करिएगा जब मैंने इन तीनों नंबर का LCM निकाला least common multiple यहाँ पर निकाला तो आप एक चीज गौर करिए कि जो answer आया वो एक बड़ी value आई यानि कि answer जो आयी एक big value आयी आप ही कह सकते है और जब मैंने एक safe निकाला तो answer जो आया वो छोटा है यह small value है तो आप बस इस conclusion को बस अपने दिमाग में याद रखेगा और इनकी power को आपको यहाँ पर use करना है यानिकी x, y, z में आपको 2, 2, 2 तीनों बार दिख जाएंगे 2 में से LCM में क्या करना है क्योंकि आपको बड़ा answer लाना है तो सबसे बड़ी वाली power को उठा लेना है तो 2 की power 4 हम यहाँ पर उठा लेंगे इसके बाद 3 की power कौन से ले लेंगे 3 की power यहाँ पर 3 ले लेंगे और 5 की power कौन से ले लेंगे 5 की power भी यहाँ पर 3 लेंगे तो देखिए सभी की बड़ी power उठाने की वज़े से answer भी आपका सबसे बड़ा आएगा जो कि इस question का correct answer होगा आपको question में, answer में, option में इसी format में यहाँ पर दिया होता है तो आप यहाँ पर question को solve कर सकते हैं अब अगर मैं edge safe निकालूंगी तो इनी number में से सबसे छोटी वाले power लूंगी जैसे 2 की power मैं क्या लूंगी इन तीनों में से 2 की power 2 ले लूंगी इसके लावा 3 की power 1 ले लूंगी और अगर आप उन दोनों का product करते हैं तो वो किसके बराबर आएगा वो उनके LCM और HCF के product के बराबर आएगा कहीं कहीं किसी question में आपको यह formula यूज होते वे दिख जाएंगे इसके अलावा अगर मान के चलिए कि X by Y XR इसके अलावा XY और यहाँ पर आपको ABC इस तरीके सर दे रखें बदला fraction वाले number आपको इस तरीके सर दे रखें अगर इनका आपको क्या कहें इनकां आपको LCM यह HCF निकालना है तो अगर आपको LCM निकालने को कहें तो आप क्या करेंगे इनमें LCM निकालेंगे उपर वाली numbers का यांकि numerator का x, y, z का आप LCM निकालेंगे और denominator का जो है उसका आप HCF निकालेंगे अगर यही चीज आपको उल्टा बोला जाए यही चीज आपको बोला जाए कि यह जो fraction वाली संख्या है इनका आप HCF निकालें अभी जब मैं आपके साथ question discuss करूँगी तो आपको यह topic और अच्छे से clear होगा अब फटा-फट एक बाद divisibility rule यानकी भी भाजजिता के नियम को भी मैं आपके साथ discuss करना चाहती हूँ बहुत simple simple नियम है और मैं उमीद करूँगी कि यह सभी चीज़े आप रोगों को already आती होगी यह तो एक final revision का session है इसलिए मैं आपके साथ सभी point को यहाँ पर discuss कर रही हूँ तो देखिए 2 से divide होने वाले number का जो last digit है जो अंतिम digit होता है वो क्या होगा या तो 0 होगा वो 2 होगा 4, 6 या 8 होगा तो अगर यह number आ जाए तो आप कहेंगे कि वो number 2 से भाग हो जाएगा इसके अलावाद 3 की divisibility और 9 की divisibility साथ में करिएगा इन में क्या होता है अगर कोई भी संख्या आपको दे दी जाए जैसे कि X, Y, Z, A, B, C एक संख्या है यह अगर यह पूछ जाए कि यह जो संख्या है यह 3 से भाग होगे या नहीं होगी तो आप क्या करेंगे इन सभी संख्याओं में जितने भी डिजट है इनको आप जोड लेंगे और जोडने के बाद मानके चलिए जैसे कि 21 आजया और 21 आपको पता है कि 3 से भाग होता है तो यह पूरा नंबर भी 3 से भाग होगा सेम यानि कि sum of dessert जो होगा वो आपका 3 से भाग होना जाए सेम यही रूल आपका किसका है 9 का है कि sum of dessert क्या होगा वो 9 से भाग होना जाए तो इस तरीके से आप combine तरीके से करेंगे अभी मैंने आपके साथ 2 की divisibility का rule क्या बताया है कि last desert आपका 2 से भाग होना चाहिए या फिर यहाँ पे 0, 2, 4, 6, 8 होना चाहिए अब 4 की divisibility का rule क्या है कि last 2 desert जैसे कि 2 की divisibility में क्या देखा था कि यहाँ पे last desert यह होना चाहिए जबकि 4 की divisibility क्या बोलते है last के 2 desert पर एक्जामपल कोई भी ऐसा यहाँ पे number है पर last में यहाँ पर जो number हो वो आपका किस से भाग होना चाहिए last के 2 desert होने चाहिए जो 4 से भाग होने चाहिए अब 8 की divisibility का rule क्या 8 की divisibility में इसमें last का जो desert है वो या तो आपका 5 होगा वो या तो आपका 0 होगा यह तो सब को पता है इसके अलावा 10 की divisibility का rule क्या है कि last का जो desert होगा वो आपका सीधा 0 होना चाहिए अगर 0 नहीं है सूने नहीं है तो वो 10 से भाग नहीं होगा इसके अलावा 6 की divisibility के दियम के लिए क्या है कि वो जो संख्या आपको दी गई हो वो 2 और 3 दोनों से ही भाग होने चाहिए अगर कोई एक संख्या है जो 2 से भाग होती है पर 3 से भाग नहीं होती तो वो 6 से भाग नहीं होगी यानके 6 से भाग होने के लिए 2 और 3 दोनों से ही भाग होने चाहिए अब सबसे ज़्यादा confused करते हैं यहाँ पर 11 और 9 की साथ और 11 की divisibility का rule और सबसे ज़्यादा question पता नहीं क्यों बट ऐसा है कि 9 और 11 की divisibility से पूछे के हैं तो दोनों को मैं आपके साथ discuss करती हूँ जैसे कि मैंने x, y, z, abc का example आपके सामने लिखा था अब इसमें आप यहाँ पर गौर करेंगे कि अगर यह 11 से divisibility आपको चेक करनी है तो आप एक छोड़कर एक कर यहाँ पर इस तरीके से pair बना लेंगे यानि कि x का pair पहले किसके साथ बनेगा x का pair यहाँ पर बना z के साथ, z के बाद b के साथ तो आपने क्या किया इनको यहाँ पर जोड़के एक नमबर जो है यहाँ पर निकाल लिया इसके बाद बाकी बचे वे नमबर का भी जोड़ा बना लीजी जैसे कि y, a, c, y plus a plus c का आपने यहाँ पर जोड़ा बना दिया यहाँ पर भी एक नमबर आ गया अब मान के चलिए कि यहाँ पर जो नमबर आया है यहाँ पर आया है आपके पास p और यहाँ पर आया है q अब यह जो p और q आपके पास अंसर आया है अगर आप इन्हें minus करेंगे अगर आप P और Q को घटाएंगे तो इनका जो अंतर है जो यहाँ पर आपको अंतर देखने को मिलेगा जो difference देखने को मिलेगा वो या तो 0 होना चीए वो या तो 11 से divide होना चीए यानि कि वो या तो अंतर सीधा 0 आ जाए तो आपका 11 से भाग होगा या तो वो अंतर कैसे होने चीए 11, 22, 33, 44 इस तरीके के नंबर होने चीए जो कि 11 से सीधा भाग जाए तो इस तरीके से ये आपको या रखना है 11 की divisibility के लिए अगर मैं 7 की divisibility का नियम बताऊ तो इसके लिए मैं एक example के साथ यहाँ पे बढ़ूँगी 343 एक नंबर है जैसे कि मुझे पता है कि ये नंबर 7 से divide होता है पर मुझे अगर divisibility rule के हिसाब से करना है तो मैं क्या करूँगी लास्ट डिजट को हम क्या करेंगी इसके किसी भी 7 के divisibility का rule यह है कि लास्ट के डिजट को आप क्या करिए डबल कर लीजे डबल करना मतलब 2 से multiply करना तो कितना आजाएगा 6 आजाएगा अब यह जो डबल करने के बाद number आया है इस number का क्या करना है बाकी बचेवे जितने भी number होंगे जैसे हाँ तो 34 ही बचा हुआ बाकी बचेवे जितने भी number है उससे इस 6 को minus करके देखिएगा यहाँ पर कितना आजाएगा यहाँ पर अगर आप minus करेंगे तो यहाँ पर आपके सामने 28 आजाएगा तो 7 के table अगर हम पढ़ें तो 7 मैंज आ 7 7 तू जा 14 7 त्री जा 21 7 फोर जा 28 8 28 आता है तो यानि कि यह number भी आपका साथ से भाग होगा तो अभी मैंने आपके साथ LCM HCF और Divisibility Rule यान कि विभाद जिता की नियम इस topic को यहाँ पर discuss किया अब चलिए इन दोनों topic के compile previous year question में आपके साथ discuss करते हूँ फिर हम next topic के तरह आगे बढ़ेंगे अब मैं आपके साथ कुछ कोशनी हाँ पर discuss करूँगी जो कि विभाद जिता की नियम और LCM HCF और बेस्ट है तो देखिए पहला question हमारे सामने है कि एक 9 desert के संख्या है जो कि हमें यह दे रखी है और यह बोल रखा है कि यह जो संख्या है यह 72 से विभाद जिए है तो हमें यहाँ पे X और Y का मान पहले ग्याद करना है और X और Y का मान ग्याद करके 3X प्लास 2Y में इसे put कर देना है तो देखिए सबसे पहले यह जो नंबर दे रखा है इस number के बारे में यह बता रहा है कि यह 72 से भी भाज़े है अगर यह पूरा number 72 से divisible है तो हम कहेंगे कि इसके अगर हम factor बनाएं तो यहाँ पे बनेंगे 8 into 9 8 9 जा क्या होता है 72 अब हमने factor क्यों बनाएं क्योंकि देखे divisibility rule हमने discuss जरू किया है पर 72 तक हम इन नहीं cover नहीं किया हमने यहाँ पे 11 12 तक mostly यहाँ पे discuss किया है तो हम बाकी बड़े जो number होंगे उसका गुननखंड करके उसका factor बना के हम क्या करेंगे उसको solve करेंगे तो कहने का मतलब क्या है कि अगर यह जो question में देवी संख्या है जो कि 9 डिजट के संख्या है अगर यह 9 डिजट के संख्या आपकी किस से divide होती है वो 9 से यहाँ पे वो 72 से divide होती है तो इसका सीधा सीधा अर्थी है कि वो 8 और 9 दोनों से यहाँ पे divisible होगी तो अगर मैं 8 के divisibility का rule आपके साथ discuss करूँ तो 8 के divisibility का rule क्या है कि last के 3 डिजट आपके किस से divide होने चीए last के 3 डिजट आपके यहाँ पर 8 के table से आपके divide होने चीए तो last के 3 डिजट मैंने इस तरीके से यहाँ पे आप लोगों के लिए लिख दिया तो देखिए यहाँ पर अगर मैं इसे divide करने लगू तो 8 9 क्या होता है 8 9 होता है 72 तो मैंने इस तरीके से यहाँ पे 72 लिख दिया इसके बाद अगर मैं इसे minus करूँगी तो यहाँ पे बचेगा 6 अब देखिए 6 के साथ मैं य की जगह पे यहाँ पे ऐसा कौन सा नंबर लिखूँ कि यह पूरा का पूरा आपका किससे divide हो जाए यह 8 divide हो जाए तो आपको पता है कि यहाँ पर मैं क्या लिख सकती हूँ यहाँ पर मैं 6 लिख सकती हूँ तो 8 की टेबल में 64 आता है तो it means यह पूरा का पूरा आपका divide हो जाएगा तो हम कह सकते हैं कि Y की जगह हम क्या रखेंगे Y की जगह हम यहाँ पर 4 रखेंगे इसके अलावा अगर हम यहाँ पर आगे बढ़ें तो यहाँ पर हमें अब 9 की divisibility के rule को use करके यहाँ पर X कमान भी निकालना है इसके बाद हम यहाँ पर दे रखा है 3 फिर दे रखा 6 फिर दे रखा 7 फिर दे रखा 8 और उसके बाद दे रखा Y Y की जगह हम यहाँ पर 4 लिख सकते हैं यहाँ कि इन सब को जोड़ कर जो भी संख्या आए वह आपका 9 की टेबल से भाग होनी चीए तो सारे नमबर को हम जोड देंगे तो यहाँ पर आजाएगा 50, 50 प्लस X यानके 50 में हम कितना यहाँ पर जोड़ें कि यह नमबर पूरा का पूरा 9 से भाग हो जाए तो X की जगा हम क्या लिख सकते हैं, X की जगा हम रख सकते हैं यहाँ पर 4 तो 4 अगर रखेंगे तो 54 आजाएगा, 54 जो है वो 9 की टेबल से डिवाइड होता है तो X और Y दोनों का हम मान कितना आगया, यहाँ पर आया 4 तो 3X प्लस 2Y है, तो 3 इंटु 4 आप करोगे प्लस इसके बाद 2 इंटु 4 आप करोगे, क्योंकि X और Y दोनों का मान आपका चारा है इसको अगर आप सॉल्व करोगे तो यहाँ पर आएगा 12, यहाँ पर आएगा 8 और 12 और 8 को अगर हम जोड देंगे, तो आंसर कितना आजाएगा 20 इस question का जो तीसरा option है यहाँ पर correct answer है इसके अलावा अगर मैं आपके साथ next question यहाँ पर discuss करूँ तो देखिए next question के अंदर हम लोगों को क्या बोड रखा है next question के अंदर हम लोगों को यहाँ पर अलग लग संख्यां जो है वो दे रखी है और यह बोल रखा है कि इन में से कौन से संख्या 11 से विभज्य नहीं होगी तो 11 की डिवजिल्टी का रूल मैंने आपके साथ यहां पर डिस्कूस किया था इसकी विभज्यता का नियम क्या है सबसे पहले तो मैं एक संख्या आप लोगों के लिए इस तरीके से लिख देती हूँ अब इस संख्या में अगर मैं इस तरीके से जोड़े बनाऊं तो आपको एक चीज़ दिख रहा होगा कि इस वाली संख्या में जो जोड़े बनेंगे वो 6 एक जोड़ा बनेगा 6 एक जोड़ा बनेगा और इनका अंतर कितना आगया इनका अंतर आगया आपका 0 तो ये तो इस question का answer नहीं हो सकता क्यों क्योंकि जिसका अंतर यहाँ पे 0 आता है वो आपका 11 से divisible होगा और आपको ऐसा नंबर देखना है जो कि 11 से विभाज़ ना हो अगर हम अगले वाले नंबर में भी देखें तो अगले वाले नंबर में आप यहाँ पे देख सकते हैं अगर मैं next number के यहां पर बात करूँ तो अगली यह जो संख्या दे रखी है मुझे इस तरीके से यह दे रखी है तो इसको भी हम solve करते हैं यहां पर मैंने pairing करना start किया तो पहला जोड़ा जो बना यहां पर बना चार का और जो दूसरा जोड़ा बनेगा 0,1 और यहां पर आप किसको जोड़ोगे 0 को जोड़ोगे और 0,1,0 फिर 3 तो यहां पर कितना आएगा अगला भी 4 आएगा तो यह भी आगया 0 तो इन तीनों का answer कितना आ गया 0 आया अभ आक़री वाल संख्या को अगर मैं आप लेती हूं तो यहां पर मुझे पता चलेगा कि पहले मैंने एक के साथ 0 का पेर बनाया फिर 1 फिर एक का फिर आगे मैंने 5 के साथ 0 के यह 7 फिर 0 का तीन का जोड़ा बनाया तो यहां पर पहला जोड़ा आप का तीन और दूसरा जोड़ा है चार तो देखिए इनका अंतर जो है यहां पर माइनस वनाएगा जो कि ग्यारा से भाग नहीं होगा इस वज़े से इस कोईशन का जो फाइनल आंसर है वो होगा आपका डी आप्शन इसके अलावा अगला यह जो कोईशन हम अब डिस्कूस कर है वो आप लोगों से यहां पर LCM HCF का पूछा गया है जिसमें हम लोगों को A की एक वैल्यू दे रखी है B की एक वैल्यू दे रखी है और यहां पर वो रखा है कि आप LCM निकाले A और B का और जो आंसर है उसको उन्हीं के HCF से डिवाइड कीजिए तो पहले आपको इसमे LCM भी निकालना होगा HCF भी निकालना होगा तो चलिए हम जरह LCM निकालते है LCM निकालने का जो सबसे बेसिक तरीका है वह यहां पर 360 हमने लिखा और 900 यहां पर लिख दिया सबसे पहले यह आप सीधा 3 से भी कर सकते हैं 3 की टेबल से अगर हम इसे भाग करेंगे तो यहां आजाएगा 120 और यहां पर यां पर राजाएगस टी त्इन सो यह नंबर अभी भी 3 टेबल से जाएगा तो 3 की टेबल से अरे हम डिवाइट करेंगे तो यहां पर आजाएगा फॉटी यहां पर आ जाएगा जाएगा तो टू को आप अलग से इस तरीके से कर सकते हो तो यहां पर आपके सामने इसका LCM जो है यह आप calculate कर सकते हो इन सभी को आपको multiply करना होगा तो यहां पर अठारा सो जो है इनका LCM आ जाएगा अठारा सो हम यहां पर लिखके साइट कर देते हैं अब इनी नंबर का HCF अगर आपको निकालना है तो 360 आपको यहां पर भार रखना होगा 900 को आप इस तरीके सांदर रखेंगे तो दो बार में आ जाएगा 720 यहां पर जितनी strong calculation के साथ आप question solve करेंगे उतने जल्दी आपके question solve होंगे यहां पर आ जाएगा 180 180 में फिर से divide का sign लगाएंगे तो 180 के table में 360 जो है वो दो बार में चले जाता है तो इनका HCF कितना है last time आपने किसे divide कि है 180 से तो HCF आया आपका 180 एक जरो से एक जरो गया और यह जो नंबर है यह 10 बारी में चला जाएगा तो यहां पर जो correct answer आएगा आपका 10 आएगा जो कि आपको D option में यहां पर दे रखा है इसके अलावा next question अब मैं आपके साथ discuss करती हूँ next question जो है यहां पर आपको power base question यहां पर दे रखा है यहन की इस तरीके से power base question दे के आपको यहां LCM और HCF को divide करना है पहले आपको LCM निकालना है LCM निकालने के लिए मैंने आपको बताया था कि आपको करना क्या है जो power सबसे बड़ी होगी उसको आप उठा लेंगे तो 2 की power 5 हम लेंगे इसके बाद हम 3 की power में क्या लेंगे 3 की power में सबसे बड़ी power है 3 और अगर हम 5 की power देखें तो 5 की power में सबसे बड़ी power क्या 5 की power 3 और नीचे आपको divide करना है उसके HCF के साथ और HCF क्या है HCF के अगर हम बात करें तो HCF होता है जो सबसे छोटी पावर होती है तो 2 के पावर आपको लेना पड़ेगा 3, इसके अलावाद 3 के पावर सबसे छोटी कौन सी है 2 फिर 5 के पावर कौन से लेने पड़ेगी 2, तो अब आप इन values को यहाँ पर काड़ सकते है अगर हम इनको कैंसल करेंगे तो 2 के पावर 2 यहाँ पर बच जाएगा इसके बाद इनको कैंसल करेंगे तो 3 के पावर 1 यहाँ पर बच जाएगा और इनको कैंसल करेंगे तो यहाँ पर 5 के पावर 1 बचेगा तो यानि कि यहां पर आपके पास आया 4 और यहां पर आया 15 15 फोर्जा होता है आपका 60 और यह किस option मिल रहा है यह आपको C option मिल रहा है I hope यह question और यह types आपको यहां पर clear हो रहे होंगी अब मैं आपके साथ next question यहां पर discuss करती हूँ अभी जब मैंने आप लोगों के साथ content भी discuss किया था तभी मैंने आप लोगों को बताया था कि सबसे ज़्यादा question जो divisibility rule से आपके पूछे जाते हैं वे आपके या तो 9 से पूछे जाते हैं या 11 से पूछे जाते हैं कि दोनों आपको बहुत अच्छे से करने हैं यहां पर वो रखा इफ नंबर एक नंबर है जो कि divisible है किसे 9 से तो आपको बताना है कि एक्स की जगह यहां पर क्या आएगा तो 9 की विभाज्यता का नियम क्या है कि सम ओफ डिजट जो हो 9 से विभाज्य होना चाहिए तो सम ओफ डिजट मैं इस तरीके से यहां पर लिख सकती हूँ सम ओफ डिजट इन सभी नंबर को आप जोड़ के देखेंगे तो कितना आजाएगा 21 21 प्लस X तो देखिए 21 में मैं ऐसा क्या जोड़ूं कि वो आपका किसे डिवाइट हो जाए 9 से तो 21 में आप यहां पर 6 जोड़ दीजिए तो अगर 21 में आप यहां पर 6 जोड़ेंगे तो यह कितना बन जाएगा यहां पर 27 बन जाएगा और 27 जो है वो आपका 9 की टेबल से डिवाइट होता है इससाब से यहां पर जो करेक्ट आंसर हो जाएगा एक्स का मान कितना आएगा अच्छे I hope यह कोशन आपको क्लियर होएँगे अब चलिए मैं आप लोगों के साथ next type और next type की कोशन यहां पर discuss करती हूँ अब हम इस session को यहां पर continue करेंगे और अब मैं आपके साथ एक important concept यहां पर शुरू कर रही हूँ जो कि triangle से related है अब देखिए यह जो topic है इस topic में आप लोगों को type of triangle यानकी जो त्रेभुज है वो कितने प्रकार के होते हैं साथ ते साथ congrence of triangle और इसके अलावा जो उनकी property से जो सूत्र आपके formula बनते हैं वहां से question पूशे जाते हैं तो कई सारे area से यहां पर question बन सकते हैं इस topic को आप ध्यान से सुनिएगा अब देखिए त्रेभुज होता क्या है triangle क्या होता है तो देखिए ऐसी कोई भी side ऐसी कोई भी shape बेसिकली जिसके तीन side हो तीन आपके भुजाएं हो वो क्या कहलाएंगी वो आपके triangle कहलाएंगी अब अगर हम भुजाओं के आधार पर, sides के आधार पर देखें तो हमारे आसपास triangle तीन तरीके के होते हैं सबसे पहले सम भाहू यानि कि equilateral triangle equilateral triangle क्या होंगे? जिसमें तीनो side जैसे की A, B, C जो हैं वो तीनों की तीनों एक दूसरे से समान होंगी इसी वज़े से इसे सम भाहू तरिभुज बोला जाता है अब दूसरा type का triangle क्या होता है? जिसे आप सम भी भाहू यानि कि यहाँ पर isosilis triangle बोलते हो isosilis triangle में क्या होगा? कि दो side यहाँ पर बराबर होंगी और तीसरी side यहाँ पर unequal होंगी इसके अलावा अगर हम scalant यानि कि विशम भाहूत रिभुज की बात करें तो इसके अंदर तीनों ही sides एक दूसरे के equal नहीं होगी तो कुछ basic चीज़े हमें यहाँ पर पता होने चीए इसके अलावा देखें यहाँ पर अगर हम इनके cone यानिके इनके angles के आधार पर देखें तो cone के आधार पर भी हमारे आसपास triangles तीन तरीके के होते है एक होता है acute angle triangle जिसमें जो cone होगा वे आपका 90 degree से छोटा होगा तो आपका acute angle new cone कहला हैगा अधिक cone यानके obtuse angle वो होगा जोके 90 degree से जादा उसका कोई नब कोई एक angle होगा और right angle वो जिसमें 90 degree का उसमें angle देखने को मिलेगा right angle triangle कुछ इस तरीके से देखने को मिलते है और right angle triangle में आपका pythagoras theorem यहाँ पर लगता है जिसके अंदर अगर आपको एक side यहाँ पर ना दी गई हो और दो side आपको पता हो जैसे कि a और b की value आपको पता है तो आप तीसरी side निकाल सकते हैं इसमें pythagoras theorem यह बोलता है कि longest side यहाँ कि x का अगर आप square करेंगी तो वो किसके बराबर आएगा a square प्लस b square तो यह है आपका pythagoras theorem जो कि किस पर apply होता है right angle triangle पे अब इसके अलावा जैसे कि मैंने कहा कि त्रिभुष से कुछ सूत्र आपके बनते हैं वहाँ से question पोछ जाते हैं जैसे कि अगर हमारे पास कोई भी एक त्रिभुष है जिसमें अगर मान लेजी यह side है a, यह side है b, यह side है c अगर मुझे sum of triangle निकालना है यानकि triangle के तीनों side का sum कितना होगा तब आप बोलेंगे कि triangle के तीनों side का sum कितना होता है 180 degree होता है और अगर मान लेजी कि triangle में कोई exterior angle है जैसे कि x तो यह x किस के बराबर होगा यह जो x होता है यह आपका interior opposite यानकि x के opposite में क्या है a और b, a और b के sum के बराबर होगा इसके अलावा एक और important concept है कि किसी भी त्रिभुज को बनने के लिए जो triangle की 2 side होगी जैसे कि triangle की 2 side है a plus b हमेशा वो third side से बढ़ी होगी तो यह आपकी condition किसीज के लिए है यह आपका त्रिभुज बनने के लिए है कि triangle की 2 side का sum हमेशा 30 side से बढ़ा होना चीए चाहे वो कोई भी 2 side आप ले लीजिए वो हमेशा 30 side से आपको बढ़ा देखने को मिलेगा तो यह condition आपको यहाँ पर याद अखने है क्या क्या चीज़े कि right angle triangle में यह पाइथगार सूत्र लगता है triangle के 3 side का sum कितना होता है 180 होता है अगर कोई exterior angle है चाहे कहीं से भी हो वो opposite side जैसे कि X के साथ C लगा हुआ है तो C को नहीं जोड़ेंगे C को छोड़कर A और B को जोड़कर लिखेंगे और 7-7 triangle के 2 side का sum हमेशा 30 side से बड़ा होना चाहे है अब यहां पर मैंने hiron's formula भी लिखा है hiron's formula कभ यूज होता है इसको जरह समझे कि triangle के अगर हमें angle दे रखें यान कि कोण दे रखें जिसे के A, B, C तो देखें इन 3 को जोड़कर तो 180 करके हम यहां पर triangle का जो यहां पर पूरा sum है या फिर कोई ने कोई side हम यहां पर निकाल सकते है तो अगर मुझे यहां पर question दिया जाए कि triangle के 3 side दे रखें इससे आपको area निकालना है इस triangle का तो आप कैसे निकालेंगे वैसे तो triangle के area का जो सूत्र होता है वे होता हाफ base into height तो इस सूत्र से भी आप निकाल सकते हो पर अगर आपको base और height ना दिया हो triangle के आपको 3 side दे रखें तो आप कैसे निकालेंगे तब हम यहां पर हिरोंस formula यूज़ करेंगे और हिरोंस formula के लिए आपको सबसे पहले S की जरूत है S होता है semi parameter parameter क्या होता है परिमाप यानकी 3 side का sum divided by 2 क्योंकि यह semi parameter है तो आपने S यहां पर निकाला तो area निकालने के लिए आपको करना क्या होगा under root S, S minus A, S minus B, S minus C और यह सूत्र आप तब लगाएंगे जब आपको यहां पर area यानकी 6 तरफल यहां पर निकालना हो और 6 तरफल किस case में निकालना हो वो भी जब आपके triangle के दिनो side दे रखे हो I hope triangle से related कुछ बेसिक चीज़ा आपको यहां पर clear होई होगी इसके अलावा यहां पर congrence of triangle से question पूछा जाता है congrence of triangle मतलब कि 2 आपके triangle है और दोनों में similarity है तब हम congrence सब्द का प्रियूप करते है और यह sign यहां पर देखने को मिलता है तो अगर 2 triangle के 2 side आपके congruent है और उनके बीच का angle congruent है तो उसे S, A, S अब देखिए इस topic को मैं आपके को ज़्यादा अच्छे तरीके से तब explain कर पाऊंगे जब हम questions करेंगे second type का congrency क्या होगा कि अगर 2 triangle के 3 sides आपस में बराबर है तो S, S, S होगा इसके अलावाद 2 angle और 1 side आपके बराबर है तो S, A, S अगर 2 angle और एक अलग से कोई side यहां पर common है तो यहां पर A, A, S और अगर वो right angle triangle है 2 triangle तो R, H, S तो इस तरीके से congrency के rule है और जैसे के मैंने कहा यह topic आपको questions के साथ और अच्छे से clear होगा अभी बस 5 minute आप रोग जाए इसके अलावा एक बहु फलक यानि कि polyhedron का question यहां पर पोशे जाता है इसके लिए आपको किसी भी shape में तीन चीज़े निकालनी आने चीए एक होता vertex जो कि आप इस corner को बोलते हो यानकि इस point को बोलते हो face यानकि जो आपके कमरे को अगर आप imagine करो तो जो दिवार है वो आपकी face है और यह जो लकीर type की होती है दिवारों के side में यह आपके edge यानकी किनारे है तो अगर आपका कोई भी जो shape है वो आपका exist करता है तब वो यहाँ पर इस सूत्र को verify करेगा जो कि क्या कहता है V-E plus F equal to 2 या आप class 8 के NCRT में बिलेगा और इस topic से एक question 110% आपका पूछे जाता है triangle से तो आपको 2-3 question मिल जाएंगे अब मैं आपके साथ third triangle साथे साथ congrency वाले और ये जो बहु फलक है इसके questions कैसे solve करते देखे maths में जब तक आप जितना ज़्यादा practice ना करें तब तक आपकी चीज़े अभी complete नहीं माले जाएंगी तो अभी मैं आपके साथ questions यहाँ पर discuss करूँगी ताकि ये topic भी आपका अच्छे से combine हो फिर आप next topic के तरह बढ़ेंगे अब हम त्रिभू जी यान के triangle और उसकी property से सम्मंदेद question साथे साथ congrence of triangle से समंदेद और polyhedron के combine question अब यहाँ पर discuss करेंगे तो देखे पहला question हमारे सामने है कि एक triangle है ABC जिसमें यहाँ पर बता रखा है B जो है वो 90 degree का है और AC की length हमें दे रखिए और BC की length भी हमें दे रखिए यहाँ पर हमें बताना है कि AB की length क्या होगी तो यहाँ मैं आपके सामने एक triangle जो है इस तरीके से अगर मैं इस तरिभुच की बात करूँ तो यहाँ पर हमें बोल रखा है ब मैं यहाँ पर 90 degree है तो यहाँ पर मैं B लिख देती हूą यहाँ पर मैं A और इस जगा पर मैं C लिख देती हूँ इस question में बोल रखा है कि AC जो है वो आपका कितना है वो आपका है 169 cm तो 169 हमने यहापे लिख दिया और जो BC है वो कितना है 120 है तो हमने 120 यहापे लिख दिया अब AB आपको निकालना है तो इस question और इस type को देखके आपको यह चीज clear हो गई होगी कि यहाँ पे हमारा Pythagoras theorem लगेगा जिसमें क्या बोला जाता है जिसमें जो longest side का square होता है यानकी AC का जो square होगा वो किसके बराबर होगा AB प्लस BC के square की sum की तो इस तरीके सा हम इसे यहापे लिख सकते है अब देखे यहाँ पर गौर करने वाली बात क्या है कि हमें AC का square कितना दे रखा है AC जो है वो आपका 169 दे रखा है यानकी 169 का आपको square करना है इस question में आपका concept tough नहीं था इसमें थोड़ा सा calculation यहापे थोड़ा tough हो जाएगा अगर मैं AB के बात करूँ तो AB आपको इस question में निकालना है यानकी X square आपको निकालना है और 20 ही कितना दे रखा है यहाँ पर 120 दे रखा है 120 का आप यहाँ पर square करेंगी तो simple सी बात है यहाँ पर आपको क्या करना पड़ेगा X square को आप 1 side रख लीजिए यहाँ पर सबसे पहले अगर आप 169 का square करेंगी तो वो 28,500 कुछ आएगा तो इस चीज को हम यहाँ पर लिख देते हैं इसके अलावा क्यूंकि आपने X को दूसर साइज shift किया है तो यहाँ पर minus का sign भी आएगा अगर हम 12 का square करते हैं तो वो आता है 144 क्यूंकि यहाँ पर 120 है तो यहाँ पर 20 और आ जाएगे तो X square का जो मान आएगा X square का मान आ जाएगा आपका यहाँ पर 14,000 यानकि 14,161 तो आपको इसका क्या करना है इसका यहाँ पर square root निकालना है आप long division method जो अभी मैंने आपके साथ discuss किया था उससे भी इस question को यहाँ पर solve कर सकते हैं तो आपको करना होगा पीछे से जोड़े बनाने होंगे यहाँ पर 2-2 के जोड़े आपने इस तरीके से बनाए तो यहाँ पर आ जाएगा 1-1 तो यह 1 पुरा यहाँ पर कर जाएगा तो पूरा 41 आप यहाँ पर लिखेंगे तो 1-1 क्या हो जाता है तू अब तू के आगे आप यहाँ पर क्या लगा सकते हैं तू के आगे मैं अगर यहाँ पर दो दो लगा दू तो यहाँ पर आ जाएगा 44 तो हम यहाँ पर टू नहीं लगा सकते हम फिर से यहाँ पर क्या लगाएंगी एक लगाने के बाद मुझे क्या करना पड़ेगा यहा पर 21 उतर आएगा तो इस तरीके से long division method से इस question को try कीजिए और यहीं तक करने के बाद आपका answer आजाएगा देखिए 11 आ रहा है 11 मतलब अगर इसे आप पूरा solve करते हैं तो 119 जो है इस question अब यह जो next question हम लोगों के सामने है यहाँ पर हम लोगों को congrency से base यहाँ पर दे रखा है जिसमें बोल रखा है कि दो आपकी यहाँ पर त्रे भूज हैं यहाँ पर triangle ABC और triangle DEF अब यहाँ पर बोल रखा है कि अगर यह जो दोनो triangle हैं इनकी दो side जैसे कि यहाँ पर AB जो है वो DE के बराबर है और AC जो है वो आपका EF के बराबर है और BC जो है वो आपका DF के बराबर है तो आपको बताना है कि इन में से कौन सी congrency यहाँ पर सही बैठेगी तो सबसे पहले तो हमें क्या सीजे दे रहे हैं वो देखिए A, B जो दे रहा है वो किसके बराबर दे रहा है D, E के बराबर दे रहा है ठीक है जी और A, C जो दे रहा है वो किसके बराबर दे रहा है वो E, F के बराबर दे रहा है और यहाँ पर अगर हम देखें तो BC किसके बराबर दे रखा है वो आपका DF के बराबर दे रखा है यह कुछ basic information आपको यहाँ पर दे दी और यहाँ पर आप सभी option में देखेंगे कि एक side तो आपको ABC ही यहाँ पर दे रखा है तो ABC मैं हाँ पर इस तरीके से लिख सकती हूँ कि ABC किसके congruent है हम एक एक options को eliminate यहाँ पर कर सकते हैं तो देखिए यहाँ पर AB जो है पहले option में AB किसके बराबर दे रखा है EF के बराबर दे रखा है तो देखिए AB तो आपका EF के बराबर नहीं है EF के बराबर तो क्या है AC है तो पहला option तो इस question का अंसर नहीं हो सकता second option में AB किसके बराबर दे रखा है AB यहाँ पर DE के बराबर दे रखा है जो AB है वो तो आपका DE के बराबर है इसके अलावा अगर हम यहाँ पर BC को ले BC किसके बराबर है BC यहाँ पर EF के बराबर है जबकि BC जो है वो DF के बराबर होना चाहिए तो यहाँ पर यह वाला option भी eliminate हो गया अब अगर मैं next option देखूं तो यहाँ पर A B किसके बराबर दे रहा है ED के A B जो है ED यह DA यह आपका match करेगा बट इसके बाद अगर हम BC देखें तो BC किसके बराबर होना चाहिए DF के बराबर होना चाहिए यह चीज भी आपका match कर रहा है और अगर आप last में इस चीज को AC को देखो AC जैसे यहाँ पर दे रखा है AC किसके बराबर है EF के बराबर है तो AC जो है EF के बराबर दे रखा यह set भी आपका match कर रहा है यानि कि यह इस question का final answer होना चाहिए फिर भी एक बार last option को भी देख लीजिए AB जो है यहाँ पर किसके बराबर दे रखा FD के और AB किसके बराबर हमें question बो रखा है DE के बराबर तो यह option तो हुई नहीं सकता अगर आप किसी भी तरीके से match करो इस question का answer C option ही यहाँ पर correct answer होगा इसके लावा अब हम यहाँ पर next question जो है यह discuss करते है next question आपकी triangle की different property पर आधारित है यहाँ पर हमें एक tribus दे रखा है और इस tribus के अंदर अगर आप गौर करेंगे तो ABC करके triangle दे रखा है तो हम फटाफट यहाँ पर ABC एक triangle इस तरीके से यहाँ पर बना लेते हैं तो मैंने यहाँ पर ABC करके triangle यहाँ पर बना लिया जिसमें angle C जो है वो आपका 70 degree का यहाँ पर बता रखा है और AP जो है वो AC के बराबर है तो इस तरीके से यहाँ पर कोई line होगी और यह होगा point P तभी तो वो जो point है वो BC के उपर पढ़ रहे और हमें यहाँ पर बोल रखा है यह जो आपका AP वाली line है वो आपका किसके बराबर है वो आपका AC के बराबर है एक दूसरे के बराबर होगी तो हमने या पर लिखी हैं अब आगें यहां पर बोल रखा हैं कि हमें यह जो बी ये पि जो है वीए पी कौन सा भी एप यानकी यह desa यह वा यह यहम अगल यहाँ पर itat daga diamonds जहां यहां फेलिए तो आपको यहाँ पर बताना है कि एंगल P जो है वो कितना होगा तो अब हम इस question में जो जो चीजे दे रखें उसके according question को हैं आपर solve करते हैं सबसे पहले तो देखिए angle C जो है हमें इस question में हाँ पे 70 degree दे रखा था तो हमने यह चीज यहाँ पे mention कर ली इसके अलावा हम लोगों को B, A, P जो है वो आपको कितना दे रखा है वे आपको 30 degree दे रखा है और इसके अलावा हमें क्या दे रखा है इस question में कि A, P जो है आपका AC के बराबर दे रखा है बस यह तीन information आपको यहाँ पे दे रखिए अगर यह जो A, P है वो AC के बराबर है तो यहाँ पर आप यह गौर करेंगे कि P, A, C, N की यह वाला जो एंगल है वो भी कितना होगा वो भी 70 degree होगा क्यों क्योंकि यहाँ पर A, P अगर AC के बराबर है तो दोनों एंगल भी बराबर होंगे तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं कि A, P, C जो आपको पता होनी चीए इसके अलावा अगर यह वाला एंगल आपका 70 है यह वाला एंगल 70 है तो यह जो मैं ट्राइंगल अभी मैं दूसरे कलर से यहाँ पर बनाओंगी यहाँ पर आप गौर करिए यह वाला जो ट्राइंगल है इस ट्राइंगल की अगर एक यह वाली साइ में से ये दोनों angle का सम माइनस करना होगा दोनों angle मैंतलब 70 प्लस 70 कितना हो जाएगा यहाँ पर 140 तो 180 मैं से 140 को माइनस करेंगे तो कितना जाएगा चालिस तो यह जो angle a यहाँ पर mention किया यह आगया आपका चालिस तो basic यह चीज़ा आपको यहाँ पर clear हो गई होगी अब इसके अलावा यहाँ पर अगर यह 40 है और यह आपका 30 है तो यह पूरा कितना बन जाएगा यह पूरा आपका 70 बन जाएगा अब आपको यहाँ पर कितना करना है यह पूरा आपका 70 बन गया अब इसके अलावा यहाँ पे आपको इस question में solve क्या करना था कि angle B कितना होगा यहाँ पर calculate करना है तो अगर मैं angle B यहाँ पर calculate करना चाहूँ तो यह अगर पूरा 70 है तो यह कितना निकलेगा तो आपको करना क्या होगा वही अगर ये पूरा 70 है ये पूरा 70 है तो 70 प्लस 70 कितना हो जाएगा 140 और अगर पूरे triangle का sum कितना होता 180 अगर हम इसे calculate करते हैं तो angle B भी कितना आ जाएगा angle B भी आ जाएगा आपका 40 इस question में हमने क्या किया इस question में triangle की जो चोटी चोटी property होती है हमने उस property को use करके सबसे पहले तो हम लोगों ने ये चीज़ देखा कि यहाँ पर अगर ये एक angle 70 डिगरी है तो ये वाला जो दूसरा angle होगा यानि कि ये वाला angle भी आपका 70 होगा और अगर ये वाला angle और ये व पूरा angle A आ गया angle C आपको question में दे रखा था angle B आपने इस question का निकाल लिया अब मैं आपके साथ next question यहाँ पर discuss करती हूं next question हम लोगों से यहाँ पर जो polyhedron होता है उससे संब्दित पूछा गया है जिसमें आपको इस question के अंदर number of faces edges और vertex यहाँ पर दे रखा है किसी polyhedron का faces आपको यहाँ पर 7 दे रखे हैं इसके अलावा edges आपको 15 दे रखे हैं vertex आपको x दे रखा है और अगर आपको x का मान पदा चल गया तो x का मान पदा चलने के बाद आपको 3x प्लस 6 जो है वो calculate करना है तो देखिए इसमें जो आपका जो basic formula होता है उस formula को आप use करके इस question क हैं उसके कर सकते हैं सबसे पहले तो देखिए जो faces होते हैं faces प्लस vertex ओता है वो किसके बराबर होता है वह आपका edges plus 2 के बराबर होता है जो formula मैंने लिखा था उसी formula को हम यह आपके उस कर रहे हैं तो इस हइस हदा यहां पर आपके साथ हैं इसके अलावा vertex हमें नहीं पता vertex क तो मैं यहाँ पर x लिख सकती हूँ, edge इस question के कितने, edge है यहाँ पर 15, 15 प्लस 2 हमें यहाँ पर करना पड़ेगा, तो देखिए, यहाँ पर कितना आजाएगा, 7 प्लस x और इन दोनों को जोड़ेंगे, तो यहाँ पर आजाएगा 17, अब मुझे इससे solve करना है, x का मान कितना आजाएगा, x का मान यहाँ पर आजाएगा 10, तो अगर आपको यह सूत्र पता है, तो इस तरीकी के question आप कर पाए जो कि आपको कौन सा option में मिल रहे है, जो कि हमें B option में मिल रहे है, इसके अलावा अगर हम next question यहाँ पर discuss करें, तो देखिए next question में हम लोगों का यहाँ पर कौन सा concept लगेगा, वो आपको समझना है, सबसे पहले तो अभी मैंने आप लोगों के साथ जो हीरोंस formula यहाँ पर discuss है, यहाँ पर Channel की height होती है, वे आपको यहाँ पर X दे रखा है, यह आपको नहीं पता, और यहाँ पर triangle की तीनों side हमें दे रखिये, कितने दे रखी, एक 16 दे रखिये, 지역 30 दे रखिये, एक आपकी 34 दे रखिये है, तो यहाँ पर सबसे पहले तो आप क्या करेंगी, हेरों से पहले तो इसके लिए हमें s निकालना होता है s क्या होता है a plus b a plus b plus c divided by 2 अगर आप तीनों साइड को प्लस करेंगे तो यहां पर आ जाएगा 80 80 by 2 कितना हो जाएगा 40 अगर मैं hiron's formula से इसके area को निकालू तो इसके area का formula हो जाएगा under root s क्या है s है यहां पर 40 इसके बाद होता है s minus a s minus a मतलब 40 में से 16 को minus करेंगे तो यहां पर कितना जाएगा 24 इसके बाद होता है s minus b यहां पर 40 में से 34 को minus करेंगे तो कितना जाएगा 6 इसके बाद होता है s minus c यानकि 40 में से 30 को minus करेंगे तो कितना जाएगा यहां पर 10 तो यहाँ पर आपके सामने आंसर आ गया 576 उसके बाद 2-0 तो देखिए 576 जो होता है यह 24 का square root होता है और 2-0 के जगा आप 1-0 लगा देंगे square root से 12 तो यहाँ पर आपको area जो है वो ग्यात हो चुगा है अब अगर आपको area ग्यात हो गया है तो area of triangle का formula क्या होता है half base into height मैंने आपको कहा था कि इन दोनों formula को mix करके question पूछे जाता है अभी आपने area निकाला कितना निकाला 224 है हाँ पे निकाला और half को आप half रहने देंगी इस triangle का base किया है इस triangle का base है यहाँ पे 34 और height आपको यहाँ पे ज्याद करनी है height को ही यहाँ पे x लेने को बोला था तो हम height की जगा x ले लेते हैं जब आप इसे solve करेंगे तो x का मान कितना आ जाएगा x का मान आ जाएगा 240 बटे 17 क्यूंकि आपने यह चीज़ अगर यहाँ पे काट दी तो यहाँ पे आ जाएगा 17 तो x का मान 240 बटे 17 आ गया अब आपको इस question में क्या करना है इस question में 2x प्लस 5 की value यहाँ पे निकालनी है तो अभी आपने x का मान क्या निकाला था 240 बटे 17 प्लस 5 आपको यहाँ पे solve करना होगा यहाँ पे आप LCM ले सकते हैं LCM लिए भीना आप इसे किस तरीके से solve कर सकते हैं यहाँ पे 480 बटे 17 प्लस 5 लिख सकते हैं इसे decimal में convert करके और आप इसे 5 में use कर सकते हैं बाकि आप अगर इसका LCM लेके solve करेंगे तो यहाँ पे आजाएगा 480 प्लस 17 और 5 को अगर आप multiply करेंगे तो 85 नीचे आजाएगा 17 इन दोनों को जोडने के बाद यहाँ पे आजाएगा यहाँ पे 565 by 17 565 by 17 जो है आपको कौन से option मिल रहा है या आपको C option मिल रहा है इसके अलावा next question एक और यहाँ पे congruence of triangle का यहाँ पे पूछा गया है जिस question में यहाँ पे बोल रखा है कि D E F यहाँ पे जो है वो किस किस मतलब इन में से किस के congruence होगा यह आपको बताना है इस question को बिना आप यहाँ पेन पेपर के भी से solve कर सकते हैं तो देखिए question के अनुसार जो चीज़े दे रखे है D E जो है question में किस के congruence बता रखा है B A B के तो पहले option में जो D F है वो आपका A B के बराबर दे रखा है इसके अलावा अगर हम यहाँ पे next देखें तो next यहाँ पे E F है E F किस के बराबर दे रखा है वो A C के बराबर दे रखा है पर यहाँ पे तो question में BC के बराबर दे रखा है तो यहां पर यह option इस question का अंसर नहीं होगा इसके अलावा next अगर मैं option देखू ध्यान से देखेगा यहां पर हमें DE जो है DE जो है इस question में क्या दे रखा है AB के बराबर होना चाहिए DE, AB के या BA के बराबर हो सकता है यहां पर यह दे रखा है इसके अलावा अगर हम यहां पर और क्रॉस चेक करने की कोशिश करें और EF को देखें EF जो है यहां पर इस question में यह option में EF जो है यहां पर AC के बराबर है और यहां पर अगर हम देखें तो EF जो है AC के बराबर दे रखा है तो ये भी यहां पे सही बन रहा है और अगर हम DF को देखें फाइनली यह जो पहला और लास्ट टर्म है DF को अगर हम देखें तो DF जो है यानकि FD या DF जो है वो BC के बराबर होना चाहिए यह आपका BC के बराबर दे रखा है तो यह तीनों कंडिशन यहां पे साइटिस्टफाई हो रही है तो यह वाला कोशन इस कोशन का करेक्टर अंसर होगा बाकि आप्शन को भी आप देख लीजी यहां पर DE दे रखा है DE किसके बराबर होना चाहिए AB के जबके DE AC या CA के बराबर दे रखा है तो यह गलत हो जाएगा यहां पर DF जो है यह किसके बराबर दे रखा BC के जबकि DE जो है वो BC के बराबर दे रखा जबकि DE जो है वो AB के बराबर होना चाहिए तो यहाँ पर एक ही condition सही हो रही है जो कि आपकी B option इसके अलावा next question अब हम यहाँ पर देखते हैं तो देखिए यहाँ पर हम लोगों को जो next question है वो आपका एक pentagonal prism का दे रखा है pentagonal prism क्या होता है एक ऐसा prism जिसका base आपको यहाँ पर pentagon shape का यहाँ पर देखने को मिले यानि की किस तरीकी का यह prism हो जिसमें यहाँ पर 5 side इस तरीके साब को देखने को मिले एक दो तीन चार पाँच और इस तरीके का prism जो है यहाँ आपका pentagonal prism यहाँ पर कहलाता है इसकी side को आप यहाँ पर इस तरीके से जोड सकते हैं इस तरीके के prism को हम pentagonal prism कहेंगे अब इसमें अगर आप यहाँ पर faces को गिनें तो faces को जब आप गिनेंगे तो यहाँ पर faces आएंगे आपके साथ यहाँ पर आप इसे 3D view में समझ की गिनना इसके अलावा इसके vertex को यान आपको क्या करना है इनमें यहाँ पर satisfy करके देखना है कि यहाँ पर बराबर आ रहा है है या नहीं आ रहा है यहाँ आपको यह डेखना है तो not वाले option को देखना है तो एक option को मैं आपके साथ solve करती हूँ तो यहाँ पे दिरखा f plus e यहाँ कि 7 plus e कितना है 15 minus 10 यह कितना होगा solve करके अगर आप इसा solve करेंगे तो 7 plus 15 हो जाएगा 22 minus 10 कितना हो जाएगा यहाँ पे 12 तो यह वाला option सही है क्योंकि सही option को नहीं चुनना तो यह वाला option नहीं होगा तो इस तरीके से जो option satisfy ना करें वो इस question का correct answer होगा आपको comment section बताना है इस question का final answer क्या है इसके अलावा equal question मैं आपके साथ यहाँ पे discuss कर रही हूँ तो देखिए यह जो next question है इसमें बोल रखा है कि अगर आपका a b जो है वो 12 cm है और b c जो है वो 15 cm है तो यहाँ पे कौन से statement यहाँ सही होगी तो देखिए जो ac की value है वो आपकी किस range में होगी वो इनके बीच में होगी यानकी इनके difference और इनके sum की बीच में यानकी सबसे छोटी value क्या होगी कि इनको आप minus करोगी और सबसे बड़ी value क्या हो सकती है यह इनको plus करोगी simple सा कहने का मतलब क्या है कि ac की value का range इनके gap के बीच में होगा यानकी 3 और 27 के बीच में होगा यह आपका rule बोलता है यह एक property है triangle की जो आपको पता होनी थी I hope यहां तक का session आपको पसंद आया होगा अब चलिए हम आगे के session को यहां पर continue करें अब मैं आपके साथ दो और important concept यहां पर discuss करूँगी अब देखिए हम लोगों को exam में एक question इसीज का पूशे जाता है कि हमें किसी number का square root यानि कि वर्ग मूल जो है यह निकालना होता है और वर्ग मूल निकालने के लिए आपके पास दो अलगरग method होते एक होता है prime factorization यानि कि अभाद्य गुननखन और दूसरा होता है भाग भी थी तो दोनों ही method से हम prime factorization किस तरीके से करेंगे या फिर आपके लिजिए कि square root किस तरीके से निकालेंगे यह मैं आपके साथ discuss करती हूँ और देखी इस topic को देखने के बाद आपको लगेगा यह तो बहुत easy है बट इसके questions आप यहाँ पर देखेगा कि किस तरीके के पूछे चाते हैं क्यूंकि देखिए जिस तरीके के question आपके exam में आने वाले हैं आप उसके लिए अगर पहले से prepare हैं तो आपको question solve करने में वहाँ पर एक confidence जो है मन में बना रहेगा अब देखिए अगर मेरे पास ऐसे दो अलग-लग नंबर हैं और दोनों को ही मुझे different तरीके से प्राइम factorization और division method यांकि भाग वे थी और अभाज्य घुर्णखर्ण से यहां पर square root निकालना है तो मैं कैसे निकालूंगी तो सबसे पहले तो अभाज्य यांकि प्राइम factor का मतलब क्या है प्राइम वो होते हैं ऐसे नंबर प्राइम नंबर उन संख्याओं को कहते हैं तो कि अपने या फिर एक के अलावक किसे और table से नहीं जाता तो सबसे पहले अगर मैं प्राइम factorization करूंगी तो मैं 2 से यहां पर start करूंगी 2 आपका सबसे छोटा प्राइम नंबर कहलाता है तो 2 से हम शुरू कर रहे हैं 2 की table में 3 नहीं आता तो हमने एक बारी में इसे यहां पर divide करके इसे मैं यहां divide करते चले जाओंगी तो 162 आ जाएगा आप 2 से इसे भाग करके देखेगा यह नंबर फिर से 2 की table से भाग होगा और 81 यहां पर आ जाएगा अभी मैंने आपके साथ divisibility rule जो है वो discuss किया था विभजयता के नियम में यह बताया था कि 2 से भाग होने वाली संख्याएं वो होती है जिसका last is digit आपका 2 से भाग हो पहले case में 4 था इस case में 2 था इस case में 1 है एक आपका 2 की table से भाग नहीं होता तो अगला जो next prime number है वो कौन सा है? वो है 3 तो 3 की table में यह जो 81 है यह 27 बार में जाएगा और यह जो 27 है आपको पता है 3 की table में जाता है कितने बार में? 9 बार में और 9 जो है यह 3 की table में ही जाएगा और 3 जो है 3 की table में जाएगा तो अगर मैं कहूं कि इसके कितने prime factor बने हैं तो आप कहेंगे कि 2 की power 2 हम इस तरीके से लिख सकते हैं और 3 की power कितनी? 3 की power 4 तो यहाँ पर आप इस तरीके से prime factorize से यहाँ पर कर सकते हैं और इसको किस तरीके से exam में question में use किया जाता है अभी मैं आपके साथ discuss करूँ गी अब यहाँ पर अगर आपको भाग विधी से किसी भी संख्या का यहाँ पर वर्ग मूलियन की जो आपका square root है यह निकालना होगा तो आप कैसे निकालेंगे? तो देखिए यहाँ 529 एक number लिखा हुआ है इसका मैं आपको करके दिखाती हूँ अगर आपको भाग विधी से division method से इस question को solve करना है तो आपको पीछे सा जोड़ यहाँ पर बनाने तो अगर मैं पीछे सा जोड़ा बनाती हूँ तो एक बनेगा 29 और एक 5 हाके लगा जाएगा तो यह जो square root आप निकालोगी यह जोडो में निकालना होता है और जोडो में निकालने के लिए हम क्या करेंगे यह table भी इसी तरीके से पढ़ेंगे जैसे कि 1 1s a 1, 2 2s a 2, 3 3s a 3, 4 4s a मतला I mean sorry 1 1s a 1, 2 2s a 4, 3 3s a 9 तो इस तरीके से हम यहाँ पे जोडो में ही इसे multiply करते चले जाएगे I hope यह जज़े आपको clear हुए होँगी तो 1 1s a 1 आएगा तो देखिए अगला number है 2 2s a 4 तो 2 और 2 को अगर हम multiply करेंगे तो 4 आएगा 3 3 आएगा 9 तो 9 तो 5 सा बड़ा है तो 2 और 2 को हम यहाँ पे लिए सकते हैं तो यहाँ पर कितना आजाएगा? 4 तो मैं minus करूंगे तो यहाँ पर बचेगा 1 आपको next step में क्या करना? इन दोनों को जोड़ देना है इन दोनों को अगर हम जोड़ेंगे और जोड़ के लिखेंगे तो यहाँ पर आजाएगा आपका 4 क्या किया? मैंने इस दो को इस दो के साथ यहाँ पर जोड़ दिया अब यहाँ पर एक बचा था अब अगले case में आपको करना क्या होता है? कि जो जोड़े आपने बनाएं उन जोड़ों को आपको एक साथ ही उतारना होता है अब क्योंकि हमने कहा कि पेरिंग चलेगी तो यह जो 4 है इस 4 के साथ एक एक को जोड़ कर हम मंटिप्राइ करेंगे तो कितना आएगा? 49 अगर 4 के साथ 2-2 मिलाएंगे तो यहाँ पर कितना आजाएगा? यहाँ पर आजाएगा 4 और यहाँ पर आजाएगा 8 अगर हम 3-3 जोड़ते हैं तो यहाँ पर कितना आएगा? यहाँ पर आजाएगा 239 यानि कि आपका जो अगला पेर यहाँ पर बनेगा एक तीन यहाँ पर आएगा एक तीन यहाँ पर आएगा तो 139 पूरा यहाँ पर भाग हो गया तो इसका मतलब क्या है? कि 2 यहाँ पर 529 किसका यहाँ पर वर्ग मूल है? किसका स्क्वार रूट है यहाँ पर 23 का? I hope यह दोनों टाइप और यह दोनों कोशन आपको यहाँ पर clear होयोंगे अभी मैं आपके साथ कोशन डिस्कूस करूंगी और उन सभी टॉपिक्स के कोशन डिस्कूस कर रहे हों जो कि last आपके जो 5 से 6 एयर में आपके repeatedly यहाँ पर पूछे गए including ये वाला साल जो 20 अगस्त का आपके paper हुआ था अगर मैं exponent in park घातांग और घात की बात करूंगी तो सबसे पहले सबसे basic आपका जो concept बनता है कि अगर किसी की भी power 0 होती है चाहिए कितना भी बड़ा number हो तो उसका answer हमेशा 1 आएगा चाहिए वो 1000 की power 0 क्यों ना हो यह आपको पता होना चीए इसके अलावा अगर दो number यहाँ पर multiply में हैं और दोनो number अलग-लग हैं अब अगर इस case में यहाँ पर इनका base जो है वो अलग-लग है और power जो है वो same है तो हम यहाँ पर क्या करेंगे इनके base को हम इस तरीके से एक बार लिख देंगे और power एक बार इस तरीके से हम use कर लेंगे अब अगर next case यहाँ पे आ जाए जिसका base जो हो यहाँ पे बराबर हो जैसे की x और x अब power यहाँ पे अलग हो और यह number multiply हो रहे हो तब हम यहाँ पे क्या करेंगे इसके base को एक बार लिखके power को यहाँ पे जोड़ देंगे तो यह सभी जो concept है आपके अभी question solve करने में यहाँ पे use होंगी इसके अलावा next concept यहाँ पे बनता है कि अगर दो number है जो की divide हो रहे हो और जिनका base यहाँ पे बराबर हो बट अगर power यहाँ पे अलग लग हो तो divide की जगा कब multiply आ गया है तो plus की जगा यहाँ पे क्या आ जाएगा minus आ जाएगा यह चीज़े आपको यहाँ पे याद रखनी है इसके अलावा कुछ और concept यहाँ पे बनते हैं कि अगर किसी एक number की power है और उसके bracket के बाहर एक और power है तब हम यहाँ पे क्या करेंगे दोनों power को यहाँ पे multiply कर सकते हैं इसके अलावा एक negative exponent का case क्या बनता है कि अगर इस तरीके से reciprocal तरीके से कोई number लिखा हुआ है तो उसे हम क्या करेंगे उसे उपर लाके हम यहाँ पे minus की form में इस तरीके से लिख सकते हैं या फिर अगर minus की form में इस तरीके से लिखा है तो यह नीचे जाके आपका one upon x की power a इस तरीके से यह बन जायागा तो यह कुछ आपके important formula हैं जो आपको यहाँ पर पता होने चाहिए किसके घातांक और घात के अभी मैंने आपके साथ वर्गमूल square root, square and square root और साथे साथ exponent and par के कुछ important formula और concept आपके साथ डिसकस किए अब मैं आपके साथ यहाँ पर कुछ previous question डिसकस करना चाहती हूँ जो कि इन topic पर यहाँ पर based है अब हम इस session को यहाँ पर continue करते हैं और देखी यह मैंने एक type का question लिया हुआ है जिसमें आपको क्या करना है normal इस equation को यहाँ पर solve करना है जिसमें आपको p की value दे रखी है q की value और r की value दे रखी है और p q r को आपको किस तरीके से satisfy करना है कि p को q से minus करना है और r से यहाँ पर इसे plus करना है और इनको यहाँ पर simplify करना है तो देखी इस type के question को solve करते हुए आपको बहुत ज़्यादा concentration चाहिए होता है क्योंकि अगर छोटे से छोटी silly mistake भी हो गई तो यह यहाँ पर यह question गलत हो जाएगा सबसे पहले आप इस equation को लिखोगे यहाँ पर 10x square minus 8y square plus यहाँ पर 5xy आपने इस तरीके से यहाँ पर लिख दिया इसके बाद q के साथ इसा minus करना है तो सारे sign यहाँ पर उल्टे हो जाएंगे क्योंकि minus plus होता है minus तो सभी sign को आप उल्टा क नहीं करोगे तो आपके question का जो answer है वो सही नहीं आएगा और r का sign वही रहेगा क्योंकि r को यहाँ पर प्लस करना था तो हमने इस तरीके से यहाँ पर लिख लिया अब जब आप इस step को यहाँ पर पहुच जाओ तो इसके बाद आपको क्या करना है like terms को एकटा कर लेना होत तो x square वाले terms को आपको यहाँ पर 7 में solve करना होगा और आप यहाँ पर जब इसे solve करोगे तो देखे इन दोनों के सामने यहाँ पर जैसे 3 x square और 3 x square के सामने minus cosine है minus minus हो जाता है plus यहाँ कि 6 x square हो जाएगा 10 में से 6 minus करोगे तो 4 x square यहाँ पर बचेगा सबसे पहले इसके और plus 8 y square कर जाएगा तो यहाँ पर क्या बचेगा सिर्फ यह वाला y का term बचेगा जो की है minus 10 y square तो मैंने यहाँ पर लिख दिया इसके बाद x y वाली term को अगर हम देखें तो x y वाली term में आप यहाँ पर देखोगे कि 5 x square और 9 x square sorry 5 x y और 9 4 x y है 5 और 4 क्या बन जाएगा 9 और 9 को अगर मैं 12 में से minus करूँ तो यहाँ पर क्या आजागा 3 और क्यूंकि 12 वाला term बड़ा है इसलिए minus 3 y यहाँ पर जो correct answer आएगा आपका b option में यहाँ पर बैट रहा है I hope इस type के question आएगे तो आप यहाँ पर करी लोगे अब मैं आपके साथ next question यहाँ पर discuss करती हूँ next question में हम लोगों को यहाँ पर इसका square root निकालना है आपके पास methods है different आप prime factorization method से भी निकाल सकते हैं division method से भी निकाल सकते हैं जिस भी method से आप चाहें तो 769 का अगर आप निकालेंगे तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा कि 8, 2 जो है वो 8 times आएगा और 3 के power 1 आएगा इसको आप solve करिएगा और अगर आप 3269 का अगर आप 67 का अगर आप निकालेंगे तो 3 के power 3 और 11 के power 2 आजाएगा तो basic जो चीजे हैं यहाँ पर मैंने वो चीजे यहाँ पर pen down कर दिया इसके अलावा अगर हम यहाँ पर आगे द करने है 2 के power 8 जो है root के बहार आके 2 के power 4 बन जाएगा इसके अलावा 3 के power 1 ओर 3 के power 3 जो है दोनों combine होके 3 के power 4 बन जाएगा और 3 के power 4 भी bracket के बहार आके मतलब root के भार आके 3 के पावर 2 बन जाएगा और 11 के पावर 2 जो है वो 11 बन जाएगा basically root के भार आके वो power single हो जाती है तो यहाँ पर हमने इसे 12 से divide कर दिया इसे जब आप 12 से divide करेंगे तो यहाँ पर आपके पास क्या बच जाएगा अब जब आप इसे simplify करेंगे तो simplify करने के बाद आपका final answer आजाएगा 4 into 3 into 11 अगर आप इसे multiply करते हैं तो यहाँ पर answer आजाएगा 132 जो कि आपको C option में आपर मिल रहा है इसके अलावा अब हम एक और next question यहाँ पर discuss करते हैं और यह सभी question जो मैं आपके साइट discuss कर रही हूँ यह आपके previous year में पूछे गए हैं तो आप tension free होके इन सभी questions को करिए और इन सभी questions को असानी से समझने की कोशिश करिए सबसे पहले तो आपको 675 का यहाँ पे square root जो है वो आपको बनाना होगा यानिके square root जो है आपको calculate करना होगा तो आपको यहाँ पे square root इसका क्या मिलेगा कि जो 5 के power है 5 के power तो 2 आपको मिलेगा और 3 के power आपको यहाँ पे 3 मिल जाएगा इस तरीके से आपको यहाँ पे simplify करना है इसके अलावा यहाँ पर अगर मैं यहाँ जो नीचे लिखावा है 9408 इसका अगर मैं prime factorization करती हूँ तो इसका prime factorization करने के बाद आपको यहाँ पे 2 के power कितनी मिल जाएगी 2 के power यहाँ पर मिल जाएगी 6 और इसके अलावा 7 जो है वो दो बार मिल जाएगा और 3 जो है वो एक बार मिल जाएगा इसका prime factorization करके देख सकते हैं तो देखिए सबसे पहले जो pairing में बन रहे हैं उसको आप बहार निकाल दीजिए तो आप कहेंगे कि 3 के power 2 और 5 के power 2 pairing में बन रहे हैं pair के बहार आके single हो जाएगी यहां कि 5 और 3 बन जाएगा 5 3 कितना होता है 15 और 1 3 का pair नहीं बना था तो हमने इस तरीके से लिख दिया नीचे अगर हम देखें तो 2 के power 6 अगर हम यहां पे root के बहार निकाल देंगे तो 2 के power 3 बन जाएगा 7 के power 2 जो है वो 7 बन जाएगा तो 2 के power 3 क्या होता है 8, 8, 7 जा होता है 56 56 और नीचे कितना आजाएगा root 3 root 3 से root 3 यहां पे कट जाएगा तो A by B के value आपके पास क्या आगी A यहां पे आगे आपके पास 15 B यहां पे आगे आपके पास 56 15 और 56 को जब आप यहां पे जोडेंगे तो आपके पास answer कितना आजाएगा 71 जो कि आपको यहां पे पहले option में मिल रहा है मैं उमीद करूँगी कि यह questions करने के बाद आपको एक confidence आ रहा होगा और साथे साथ आपको एक idea लग रहा होगा कि किस तरीके की question आपके paper में पूछे गए है तो देखे यहां पर इस question को हम exponent and power के concept से भी solve कर सकते है अब देखे यहां पे 2 के पार minus 1 को मैं कैसे लिख सकते हूँ 1 by 2 इसके बाद 5 के पार minus 1 को कैसे लिख सकते हूँ 1 by 5 इसके बाद यहां पे divide का sign है और divide के sign के साथ साथ हमें यहाँ पर क्या दे रखा है यहाँ पर 8 के पार minus 1 इसे मैं 1 by 8 लिख सकती हूँ तो मैंने इस तरीके से इसे लिख दिया इसे आप अभी close bracket में ही रहने दीजिए divide का sign यहाँ पर है बीच में और यहाँ पर हमें क्या दे रखा है यहाँ पर हमें दे रखा है 4 के पार minus 1 और 8 के पार minus 1 यहाँ पर हमें यह terms दे रखी है और इसकी power भी हमें minus में दे रखी है तो हम इसे कैसे लिख सकते हैं यहाँ पर हम लिख सकते हैं 1 by 4 और यहाँ पर हम लिख सकते हैं 1 by 8 तो मैंने इस तरीके से इतना लिखे से छोड़ दिया अब देखिए यहाँ पर आपको bracket के अंदर जो चीजे होती है पहले उससे simplify करना होता है तो यहाँ पर आजाएगा 1 by 10 क्योंकि 1 1s 1 होता है 2 5s होता है 10 इसके अलावा divide के बाद जो भी fraction होता हो उल्टा हो जाता है तो यहाँ पर हो जाएगा 8 by 1 तो मैं इसे इस तरीके से लिख सकती हूँ साथे साथ अगर आप इनका LCM लेंगे तो LCM आएगा 8 और LCM से solve करेंगे तो 3 by 8 यहाँ पर आजाएगा इसकी power भी अभी क्या है इसकी power भी अभी यहाँ पर negative है जब आप इसे simplify करेंगे तो यहाँ पर simplify करके 4 by 5 यहाँ पर आजाएगा और क्यूंकि यहाँ पर divide का sign है और क्यूंकि इसे उल्टा भी करना है तो क्यूंकि एक बार divide की वज़े से उल्टा होगा एक बार minus का sign की वज़े से उल्टा होगा तो यह नमबर इसी तरीके से रहेगा यहाँ पर confuse मत होईएगा negative power की वज़े से एक बार reciprocal होगा divide की वज़े से क्यूंकि divide को multiply में चेंज करें तो एक बार reciprocal होगा इसी वज़े से यह नमबर आया है अब आप इसे solve करेंगे तो यहाँ पर आपका final answer की आ जाएगा यहाँ पर final answer आ जाएगा 3 by 10 क्यूंकि 4 और 8 यहाँ पर cut जाएगे 3 by 10 जो है आपको यहाँ पर इस question के particular option में नहीं मिल रहा इस question में जो यहाँ पर seat at के through answer क्लिक किया गया था वो क्लिक किया गया था 30 को बट अगर आप इसे simplify करेंगे तो आप कहाँ से 3 by 10 जो है पर आने वाला जैसे कि अभी मैंने आपके साथ solve किया अब मैं आपके साथ यहाँ पर next question जो है वो solve करती हूं तो देखिए next question हम लोगों के सामने एक prime factorization का दे रख है जिसमें एक number है इतने बड़े number को आपको prime factorize करना है और prime factorize करने के बाद वो answer आपका ABC की format में आना चाहिए तो देखिए इसको जब मैं prime factorize यहाँ पर करने लगूं तो सबसे पहले मैं इस number को यहाँ पर लिख दूँगी इस number को लिखने के बाद सबसे पहले हम 2 की table से start कर रहे है तो 2 से हम फटाफट अगर इसे prime factorize करेंगे तो यहाँ पर मैं divide कर रही हूं 5, फिर 3, फिर 2 और उसके बाद यहाँ पर आजाएगा 4, फिर 0 अभी यह अगें 2 की table से divide हो सकता है तो यहाँ पर आजाएगा 2, 6, 6 और उसके बाद 2, 0 उसके बाद अगें यह 2 की table से हो सकता है 1, 3, 3, 1, 0 और अगें यह अभी 2 की table से जाएगा कितने बार में 6, 6, 5, 5 अगर आप यह number देखो तो यह number देखके लग रहा है कि 5 की table से जा सकता है sorry 11 की table से जा सकता है 11 की table से अगर मैंने divide किया तो 6, 0, 5 आया 11 की table से यह further यहाँ पर divide होगा और 11 की table से 55 times में अगें यह 11 की table से यहाँ पर divide हो सकता है वो भी 5 times में तो यहाँ पर आप क्या करोगे 11 की टेबल से आपने 5 टाइमस फिर से यहाँ पर डिवाइट किया और last में finally यह 5 की टेबल से डिवाइट हो जाएगा तो हमने इस तरीके से इसको यहाँ पर pen down कर दिया अब pen down करने के बाद आपको यह चीज यहाँ पर clear हो रही है कि 2 के पावर कितने बार आ रही है 2 के पावर यहाँ पर 4 टाइमस आ रहा है और A के पावर 4 दे रखा है तो A के value क्या होगी A के value होगी 2 B जो है वो एक बार आ रहा और 5 यहाँ पर एक बार आ रहा है तो B के value क्या होगी 5 और C के पावर यहाँ 3 दे रखी है और 11 जो है वो 3 times आ रहा है तो C के value क्या होगी 11 A, B, C के value आ गई इसमें आप put करिए और final answer जो आएगा आपका यहाँ पर आएगा 5 जो कि आपको C option में हाँ पर दे रखा है I hope इस type के question आपको यहाँ पर clear हो रहे होंगे अब देखिए एक और question हम लोगों को यहाँ पर दे रखा है जिसमें यहाँ पर बोल रखा है कि which least number must be subtracted from this to make a perfect square यान कि इसमें से कौन सा least number है जिसको आप subtract कर सकते हो ताकि perfect square आ जाए long division method से कभी भी ऐसा question आए तो long division method solve करिएगा 2-2 के pair बनाए तो यहाँ पर आ जाएगा 6-6 है क्या आ जाएगा 36 आ जाएगा माइनस करोगे तो यहाँ पर आ जाएगा 2 कभी भी pair वाली चीजों को जोड़ों में ही उतारते हैं यहाँ पर 6 और 6 को जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा 12 अगर आप यहाँ पर 2 और यहाँ पर 2 लिखते हैं तो अगला नंबर क्या जाएगा यहाँ पर 244 और माइनस करके कितना आ जाएगा 6 यानि कि अगर मैं इस नंबर में से क्या करूँ इस नंबर में से मैं 6 हटा दू 6 सबस्ट्राक्ट कर दूँ तो यह जो नंबर है यह perfect square बन जाएगा इस वज़े से इस question का final answer क्या हो जाएगा यहाँ पर 6 I hope इतना question और इतने session यहाँ पर पसंद आयोंगी अब चलिए मैं आगे के session को यहाँ पर continue करती हूँ और मैं उमीद करूँगी कि यह session आप last तक continue करेंगे अब हम इस session को यहाँ पर continue करते हैं और आप यहाँ पर दो तरीके के flow chart को देख पाएंगे जिसमें यहाँ पर आप देखेंगे 2D shapes जो हमारे होते हैं जैसे कि त्रिभूश हो गया इसके लावा आयत हो गया वर्ग हो गया यहाँ पर सबसे जादा जो confusion आप लोगों में बनी रहती है वो इनके सूत्रों से समंदित है ट्राइंगल याँन की त्रिभूश की बात करें तो परिमाप कैसे निकलेगा तीनों साइडों को जोड़ दीजेगा यहाँ परिमाप निकल आएगा एरिया निकालने का एक फॉर्मुला होता है half base into height और एक फॉर्मुला वो जो साइड और साइड स्क्वेर इससे आपका छेत्रफल आएगा रॉम्बस की चार साइड होती है और इसके डाइगनल एक दूसरे को इंटरसाइड करते हैं तो इसका एरिया जो निकलता है half d1 into d2 d1 क्या है d2 क्या है इसके बीच का यह जो पाइगनल होता है इनको हम बोलते हैं d1 और d2 अब पैलेलोग्राम की हम बात करें तो पैलेलोग्राम में भी आपको चार साइड इस तरीके से दिख जाएंगी जो अपोसर साइड होती है वो एक दूसरे के पैलेल होती है और यहां पर आप देखेंगे कि इसका परिमाप तो चार साइड को जोड़ देजिए और एरिया होता है बेस इंटू हाइट ट्रपीजियम के अगर हम बात करें तो ट्रपीजियम कुछ इस तरीके से दिखता है इसका जो यहां पर पैलेल साइड होते हैं इनको अगर हम सम करें और यहां पर इसके बीच के जो हाइट होते है पैलेल साइड के बीच के हाइट को हम लेके इसे अगर हम आधा कर दें तो इसका एरिया आ जाएगा और इसका परिमाप निकालने के लिए इसके चारो साइड को आप जोड सकते हैं अब अगर हम सरकल की बात करें तो सरकल का यहाँ परिमाप न बोलके इसका circumference बोला जाता है तो इसका circumference आता है 2 pi r से pi यहाँ पर होता है 22 by 7 या question में अगर 3.14 लेने को बोलें तो 3.14 लीजेगा otherwise इसका छेतरफल यहाँ पर area जो निकलता है pi r square से इसके अलावा 3D shape जिसमें सबसे ज़्यादा confusion होती है क्योंकि formula बोहत आपस में clash करते हैं जिसमें आपको यहाँ पर घंदलाब हो गया, घंद हो गया, cylinder हो गया, यानकी balance हो गया, cone हो गया, sphere हो गया, hemisphere इनके आपको सूत्रियाद करने है, इसका अगर आपको आयतर निकालना है तो आयतर निकालने के लिए, volume निकालने के लिए तो cuboid का होता है l into v into h, cone का होता है a cube, cylinder का होता है pi r square h कोन का होता है 1 by 3 pi r square यान की इसी formula में 1 by 3 लगा दीजिए square में क्योंकि height होती नहीं है तो 4 by 3 pi r cube और hemisphere इसका आधा कर लीजिए 4 का आधा कर दिया अब total surface area मतलब सारी side को cover करना और अगर माल लेजिए कि आप अपने घरों को paint करते हैं तो आप floor को और आप top को यान की ceiling को अलग color से paint करते हैं तो आप जब दिवारों के बात करें तब यहाँ पे हम cut surface area CSA निकालते हैं और CSA की ये formula हो गए तो basically 2D shape और 3D shape के ये सभी formula आपको अच्छा से याद होने चाहिए questions को solve करने के लिए अब मैं आपके साथ इन दोनों के combine questions नहाँ पे discuss करती हूँ ताकि ये topic भी आपका जैसे combine हो अब मैं आपके साथ next type यहाँ पे discuss करना चाहती हूँ जिसके अंदर मैं आप लोगों के साथ 2D and 3D shapes के questions यहाँ पे discuss करूँगी तो देखिए पहला question हम लोगों के सामने एक trapezium का लिया हुआ है तो यहाँ पर अगर हम इस trapezium के बात करें और यहाँ पर मैं आपके सामने एक trapezium को draw करूँ तो यहाँ पर मैं draw करूँगी ABCD इस तरीके से अब ABCD में हम लोगों को बोल रखा है कि AB और CD जो है यह आपस में एक दूसरे से parallel sides है तो यहाँ पर मैं AB और CD इस तरीके से यहाँ पर लिख सकती हूँ और यहाँ पर बोल रखा है AB और CD जो है वो किस ratio में है वो 2 is to 1 के यानकि अगर यह 1 X है तो यह वाली side क्या होगी यह वाली side आपकी 2 X होगी हम इस तरीके से assume कर सकते है और इनके बीच का जो distance है इनके बीच की जो दूरी है वो कितने दे रखे है वो आपको 20 cm यहाँ पर दे रखे तो मैं इस तरीके से लिख सकती हूँ अब बोल रखा है कि अगर इनका 6 तरफल यानकी इनका area जो है वो अगर 720 है तो आपको बताने ही कि AB के length क्या होगी तो area of trapeziem का formula मैंने आपके साथ क्या discuss किया था कि आपको half ले लेना है half के साथ-साथ जो height होती है इनके बीच की वो यानकी 20 और इसके अलावा जो parallel sides होते है उनका sum यानकी अगर x यहाँ पे 1x और 2x है तो दोनों को जोड की कितना आजाएगा यहाँ पे 3x आजाएगा तो मैं इस तरीके से यहाँ लिख सकती हूँ और यहाँ पर अगर हम देखें तो इसका area कितना दे रखा है इसका area हमें हाँ पे 720 दे रखा है तो मैं इसे इस तरीके से लिख सकती हूँ 2 और 20 हाँ पे कट के आ जाएगा 10x और 10x और 10 और 30x जो है 3x सॉरी 10 और 3x क्या हो जाएगा 30x हो जाएगा तो यहाँ पर आप इसे solve करेंगे तो 0 से 0 कर जाएगा और 3 और 72 को अगर आप काटेंगे तो x का मान जो है वो 24 आजाएगा आपको क्या करना है आपको यहाँ पर ab का यहाँ पर length जो है वो निकालना है सॉरी इस question में मैंने यहाँ पर छोटी से mistake कर दी यहाँ पर हमें बोल रखा है कि ab और c d जो है यहाँ पर क्या करना है 2 into 24 यहाँ पर करना है 2 into 24 अगर आप करेंगे तो यहाँ पर आजाएगा 48 जो कि आपको c option में यहाँ पर मिल रहा है I hope यह question आपको clear हूँ आओगा अब मैं आपके साथ next question यहाँ पर discuss करूँगी जो कि हम लोगों को एक right cylinder right circular cylinder का दे रखा है और इसका volume जो है हम यहाँ पर 7300 कुछ बता रखा है तो सबसे पहले हम यहीं से question को सुरू करते हैं volume of cylinder का formula होता है pi r square h तो देखे यहाँ पर जो volume है वो आप यहाँ पर note down कर दीजिए इसके लावा pi के value इन्होंने 22 by 7 लेने को बोला है r हमें नहीं पता r ही हमें यहाँ पर निकालना है और height जो है वो आपको 12 cm दे रखी है अब आपको इसे यहाँ पर solve करना है तो r square को आप एक side रख लीजी बाकी चीजे आपकी shift हो जाएंगी 7 जैसे की यहाँ पर उपर चला जाएगा और यहाँ पर 22 by 12 जो है वो नीचे चला जाएगा जब आप इसे यहाँ पर solve करोगे तो 196 आएगा और 196 किसका square root होता है यह आपका 14 का square root होता है तो यहाँ पर 14 जो है r की value आजाएगी अब आपको यहाँ पर क्या करना है area of the base निकालना है और अगर मैं एक cylinder की बात करूँ तो cylinder का जो base होता है वे आपका circular shape का होता है तो आपको area of base अगर निकालने को बोलें यानि कि जो इसका बेलन का अधार है इसका छेतरफल निकालने को बोलें तो यहाँ पर आप pi r square formula लगाओगे क्योंकि circle का area इससे निकाला जाता है pi के value होगी 22 by 7 r यहाँ पर 14 को आप दो बार लिख देंगे तो 14 into 14 आप करेंगी यहाँ पर तो अगर आप इसे cancel out करते हैं तो 44 into 14 यहाँ पर आ जाएगा जिसको अगर आप solve करते हैं तो यहाँ पर 616 यहाँ पर आपका answer आजाएगा जो कि आपको c option में आपके दे रखा है इसके अलावा next question यहाँ पर मैं आपके साथ discuss करती हूँ जिसके अंदर हम लोगों को बोल रखा है कि एक wire है जिसको यहाँ पर circle share यहाँ पर पहले एक square में bend किया गया अब यहाँ पर आपको area निकालना है उस square का तो कभी भी एक wire से दूसरे wire में अगर चीज़े बदली जाएं तो इसके parameter में कोई भी फरक नहीं पड़ता सबसे पहले तो आपको यह पता होना चीए और ये जो आपका circle है जिस shape का यह बनाया गया था जिसको बाद में एक square में convert किया गया है इसका हमें यहाँ पर area बताया गया area of circle कितना बताया गया है यह आपको 154 बताया गया area of circle में हाँ पर लिख सकते हूँ 154 area of circle का formula क्या होता है तो आप कहेंगे pi r square होता है pi r square जो है 154 हमें बताया गया और question में bracket में बता रखा है कि pi के value आप 22 by 7 ले सकते हैं तो यहां से अगर मैं r निकालूंगी तो r कितना जाएगा r जब आप इसे calculate करेंगे तो यहां पर r जो है यहां कितना आ जाएगा 49 आ जाएगा और 49 जो है वो किसका square root होता है इसका square root क्या होगा यह होगा 7 मतलब 7 7 जा 49 होता है तो r आ गया आपका 7 जैसे कि मैंने कहा कि एक shape से हम दूसरी shape में कभी भी किसी भी material को change करें तो उसके parameter में फरक नहीं आता यानकि circle में उसी चीज को circumference बोला जाता है तो circumference of circle क्या होगा 2 pi r pi की जगा मैं फिर से क्या लगाँगी 22 by 7 r की value कितनी है r की value है 7 साथ साथ यहां पे कट जाएगा तो यहां पर कितना आ जाएगा 44 आ जाएगा 44 क्या है यहां पे उस square का parameter भी होगा जो कि उस circle से बढ़ाएगा तो यहां पर parameter of circle यानकि जो वर्ग है उसका परिमाप का सूत्र क्या होता है तो आप कहेंगी 4 into side होता है 4 into side किसके बराबर हो जाएगा यह 44 के बराबर हो जाएगा तो अगर मैं इसे cancel करती हूँ तो side कितनी आ जाएगी 11 और क्यूंकि अब आपको यहाँ पे निकालना है area और area निकालने के लिए क्या करते है साइड का स्क्वायर करते हैं और side कितना है 11 11 का स्क्वायर करेंगे तो 121 आएगा जो कि आपको कौन से option में दे रखा है यहाँ पर D option में दे रखा है इसके अलावा अब मैं आपके साथ next question यहाँ पर discuss करती हूँ next question भी हम लोगों को यहाँ पर एक right circular cylinder का यहाँ पर पूछ रखा है जिसका volume आपको यहाँ पर दे रखा है आपने notice किया होगा कि मैं आपके सामने different question यहाँ पर share कर रही हूँ पर कुछ-कुछ particular topics हैं जहां से question बहुत repeat होते हैं तो आपको वो topics अच्छे से त्यार करने हैं जैसे कि cylinder से काफी question पूछ जाते हैं तो यहाँ पर volume of cylinder का formula क्या होता है पाई r square h यह आप यहाँ पर लिख सकते हैं पाई r square h हमने यहाँ पर लिख दिया अब volume कितना दे रखा है तो आप कहेंगे 396 दे रखा है यहाँ पर pen down किया पाई के value है आपकी 22 by 7 r आपको यहाँ पर निकालना है और height कितने दे रखे है फिर से यहाँ पर 14 दे रखी है तो यहाँ पर आप क्या कर सकते हैं इसे cancel करके यहाँ पर कितना जाएगा 44 तो आप simple यहाँ पर क्या करेंगे r square निकालने के लिए 396 को यहाँ पर 44 से divide कर देंगे 44 से जब आप divide करेंगे तो यहाँ पर आपके answer आजाएगा 9 और 9 जो होता है किसका square root होता है 3 का होता है तो r कितना आ गया radius कितना आ गया 3 आ गया अब आपको इस question में क्या है cut surface area निकालना है cylinder का ही तो इसका formula होता है 2 pi r h तो 2 को आप 2 रहने देंगे pi की जगह यहाँ पर 22 by 7 लगाएंगे r की value लगाएंगे 3 height कितनी है 14 तो यहाँ पर 7 और 14 यहाँ पर cut के आ जागा 2 जब आप इन सभी number को multiply करेंगे जैसे कि यहाँ पर आ जाएगा आपके पास यहाँ पर sorry 22 नहीं था यह था 2 2 और 44 को अगर आप मंटिवे 2 और 22 को multiply करेंगे आएगा 44 और 3 और 2 को multiply करेंगे हाँ पर आएगा 6 इन दोनों को multiply करेंगे तो 264 जो है इस question का final answer आएगा जो कि आपको बी option में हाँ पर दे रखा है इसके अलाबा अब मैं आपके साथ next question यहाँ पर discuss करती हूं next question भी same है cylinder पर base question दे रखा है इस वज़े से यह question मैं आप लोगों के लिए यहाँ पर छोट रही हूं यह question आप लोग आराम से पढ़िएगा यह question number 18 mention करके इस question का answer आप लोगों को comment section में देना है वही आपको parameter निकालना यहाँ पर base का base जो होता है किसी भी balance का cylinder का वो circle shape का होता है तो parameter कैसे निकलेगा parameter वही 2 pi r formula से निकलेगा क्योंकि इसका जो base है वो circular shape का है अब मैं आपके साथ next question यहाँ पर discuss कर रही हूं next question यह मैं आपके साथ यहाँ पर share करूंगी जिसमें बोल रखा है कि एक area है एक circular garden का जो कि आपको ए दे रखा है जिसका diameter कितना है जिसका यहाँ पर वर्ताकार जो दे रखा है वे आपको 9.8 meter का दे रखा है अब आपको यहा पर इसकी value निकालनी है क्योंकि ए जो है इसका area है पहले आपको basically area निकालना है अब अगर मैं इस question को यहाँ पर solve करती हूं तो सबसे पहले इसका diameter दे रखा है तो इसका radius निकालने के लिए इसका radius निकालने के लिए यह जो 9.8 है इसको हम divide करेंगे तो 4.9 आजाएगा अगर यहाँ पर कितना है आर है आपका 4.9 और 4.9 इसे आप इस तरीके से लिख देंगे जब आप इससे simplify करेंगे तो यह cut जाएगा और 0.7 यहाँ पर आजाएगा अगर आप इसे इन सभी numbers को multiply करते हैं तो यहाँ पर 75.46 आएगा कभी भी decimal वाली चीजों को अगर आपको question में solve कर अब इस value में लगा दीजिए 2 into 75.46 into 4.48 इसे आप यहाँ पर solve करेंगे तो यहाँ पर आएगा 150.92 और यहाँ पर आजाएगा 4.48 जब अगर आप इसे add करेंगे तो ध्यान रखेगा कि decimal की नीचे decimal को रखके आपको add करना है तो यहाँ पर जो final answer आजाएगा 155.40 आएगा जो कि आपको यहाँ पर B option में दे रखा है I hope यहाँ तक का session आपको clear हुआओगा अब चलिए हम आगे के session को यहाँ पर continue करें अब जितने भी यहाँ पर remaining topic है उनको मैं आपके साथ साथ में यहाँ पर discuss करूँगी और इन topic के जो previous question है वो भी हम club करके करेंगे तो देखिए आपसे यहाँ पर simple interest और compound interest यानि कि साधरन व्याज और चक्रवर्दी व्याज से question हाँ पर पोशे जाते हैं जिसके लिए कुछ basic सूत्र आपको बता होनी चीए और इनको आप easily किस तरीके supply करेंगे यह मैं आपके साथ question में हाँ पर discuss करूँगी तो देखिए अगर आपको simple interest निकालना होता है तो यह सिर्फ और सिर्फ किस पर लगता है यह सिर्फ और सिर्फ मूल धनी यानि कि जो आपने principle लिया है उस पर लगता है यानि कि अगर आपने 10,000 रुपे का ब्याज लिया है तो 10% की दर से अगर ब्याज लग रहा है दो साल तक 3 साल तक तो हमेशा वो 10% ही लगेगा हर साथ का और इस केस में अगर आप यहां पे साधारन व्याज simple interest निकालेंगे तो इसका formula बनेगा P into R into T by 100 और अगर आपको 3 साल बात कितना amount कितनी राशी जो है वो देनी है यह अगर आपको निकालनी है तो देखिए जो पैसा आपने लिया है वो तो आपको देना ही पड़ेगा यानिकि जो मूलधन 10,000 रुपर तो आपको देना ही पड़ेगा साथ साथ जो simple interest 10 साल का यानकि 10% के हिसाब से जितना आपका लगा होगा वो आप इसमें जोड करेंगे यानकि 10,000 आपने लिया है तो ऐसा हो सकता है कि होता है जो कि पूरे साल का यहां पर लगता है यानके सालाना व्याग जो होती है वो यानके एन्वली compound annually इसे बोलते हैं और एक half yearly यानके आधे साल का तो देखी इसमें आप amount जो है आप राशी किस तरीके से निख्या लेंगे तो जो आपने मूलधर लिया है वो plus one plus rr क्या है जिस rate से जिस दर से आपने लिया है divided by 100 और जितने समय के लिया है यानके दो साल तीन साल यह इस तरीके से लिया जाता है और अगर compound half yearly होगा तो rate का जो दर होगा उसको आप आथा कर देंगे और अगर इसी चीज को quarterly बोला जाए यानके एक साल में भी 4 quarter आपको प है यह मैं आपके साथ discuss करूंगी इसके अलावा यहां पर आप लोगों को profit loss के भी कुछ question कुछ question में इसलिए बोल रही हूं क्योंकि जादा आपको इहां पर discount के और यहां पर selling price और cost price के question आपको देखने को मिलते हैं तो यह अभी मैं आपके साथ discuss करूंगी सबसे पहले अगर आपको profit percent निकालना है कि कितना percent का profit हो है तो profit को आप उपर लिखेंगे divided by selling price यानकि कितने में आपने वो चीज आपने बेस दी इन्टू 100 और loss percent निकालने परफिटले भी होई यानिके profit percent और loss percent हमेंशा किसके बेस निकाला जाता है जितने में आपने वो समान बेचा अगर आपने वो समान बेचा है वो आपका amount जो है अपने जितने में खरेदा था उससे जादा होगा तो यहां पर आपको profit होगा और अगर आप कम में बेज देंगे तो भाप पर आपको loss होगा अब यहां पर आपको selling price यांकि जो आपनी चीजे सेल कर दी उससे समंधित question पूछ जाता है जब आपने कोई चीजे सेल की और उस case में आपको profit हुआ तब आप इस formula को लगाएंगे जो भी यहां पर standard term है यांकि 100 उसमें कितना profit percent हुआ है 10% का profit हुआ है तो 110 by 100 into CP जितने में आपने समान को बेचा होगा और loss में बस इस formula में यह पर minus कर देंगे और अगर हम discount percent की बात करें तो discount हमीशा किस पर लगता है यह आपको पता होना चाहिए discount हमीशा mark price है और जो टैग आपने लगा है उस पर लगता है और जो profit percent और loss percent हम निकालते हैं वो किस पर लगता है CP पे अभी यह जो concept में आपको बार बार हाइलाइट करक पर लगता है discount percent mark price पर लगता है यह अभी आपको question solve करता है यह चीज़ help करेंगे और अगर discount देते हुए आपको बताना है कि कितने में आपने वो समान बेचा है तो आप क्या करेंगे यहां पर mark price आप यहां पर लिखेंगे और इसे multiply कर देंगे पहले तो आपने 100 रुपे मे जो आपको selling price और cost price से आपको पता होने चीज़ अब एक और topic है जहां से question पूछे जाता है जो कि है data handling data handling में आपको यहां पर तीन चीज़े पूछ जाती है एक यहां पर पूछा जाता है mean निकालना, median निकालना, mode निकालना, mean निकालने के लिए जितनी भी observation है सब को आप ज जिकालने के लिए सबसे पहले आप इसे ascending order में लगा देजिए जो भी आपके नंबर है बढ़ते वे क्रब में अगर वो सभी नंबर आपकी even है तो आपका यह सूतर हैं पर बन जाएगा यांकि n by 2 plus n by 2 plus 1 इसके लिए आप क्या कर सकते हैं जैसे कि अगर मान के चलिए मैं यहां पर यह नंबर लिख रही हूं इसमें आप एक चीज गौर करिएगा यह कैसे संख है यह सारी even नंबर है यांकि 1,2,3,4,5,6 तो आपको करना क्या है कि बीच की जो दो डिजट है उनको उठा लेना है इनको plus करके divided by 2 करेंगे तो भी इस formula में यह satisfy कर जाएगा तो इस यह स्वेतने सारीके से आपको even number का निकालना है ओरन वाले में क्या होगा लिजसे एक और number की हाँ वहां पर बढ़ गया तो आपको पता चल गया कि सबसे बीच का number यह होता है इसा यह हो तो आपको ये चीज यहां पर देखके इस Question को यहां solve करना है मैं उमीद करूंगी कि यह जो concept मैं आपके साथ discuss कर रही हूं यहां पर आपको clear होगा यह मैंने ascending order में नहीं लगा है यह ज़स समझाने के लिए किया था इसके अलावा एक और concept यहां पर पूछा जाता है range का range कैसे निकलता है सबसे बड़े नंबर से maximum नंबर से minimum नंबर को minus करके इसके अलावा एक last topic है probability जो क्या आपको करके जाना है probability में होता क्या है कि यहां पर आपके पास जैसे की यह बोल दिया जाए कि एक पासा है पासे को को घुमा के यह नंबर आया है तो देखिए पासे में क्या-क्या नंबर हो सकते है यह आपके हो गए पासे में एक हो सकता है दो तीन चार पांच छे यह नंबर हो सकता है एक डाई इसको घुमा के अगर यह पूछा जाए कि इसमें से कितने प्राइम नंबर है मतलब एक पा पांच जो हैं आपके प्राइम नंबर हैं तो 3 by 6 जो है इसकी probability आ जाएगी यान की एक बटे दू इस तरीके से हम probability यहां पर solve करते हैं अब ही मैंने आपके साथ सारे formulas यहां पर discuss के इनको किस तरीके से हम apply करेंगे इनको जर हम discuss करते हैं और मैं उमीद करूंगी कि यह session आपको पसंद आया होगा अब मैं आपके साथ आज के session का last part यहां पर discuss करना चाहती हूं जिसके अंदर हम लोग काफी सारे topics को यहां पर combine करके discuss कर रहे हैं अब देखिए यहां पर आपको अलगलग number अलगलग आकड़ें जो हैं दे रखें जिसमें आपको यहां पर पर परिसर यान कि इनका mean निकालना है इस तरीकी के question अकसर यहां पर seat at के exam में पूछे जाते हैं तो एके करके आप यहां पर इन सभी चीजों को निकालेंगे यहां पर अगर मैं range निकालूं यानि कि इसका परिसर निकालूं तो सबसे बड़े number से सबसे छोटे number को minus करना होगा तो सबसे ब और नाद इन सभी नंबर को आपको क्या करना है ascending order में बढ़ते वे क्रम में लगाना है, तो 5 जो है वो एक बार दे रका है, 6 जो है वो दो बार, साथ यहां पर कितने बार दे रका है, 8 यहां पर आपको 3 बार दे रका है 9 यहाँ पर आपको एक बार दे रखा है 10 यहाँ पर आपको एक बार दे रखा है जो चीज़े एक बार है वो चीज़े एक बार लिखेंगे इसके लावा 12 जो है वो आपको दो बार दे रखा है 7, 7, 14, 15 जो है वो एक एक बार दे रखा है इसके अलावा 18 जो है वो दो बार दे रखा है एक बार और आप count कर लीजेगा कि नंबर यहाँ पर कम जादा तो नहीं है अब अगर आप इन सभी नंबर्स को देखते हैं तो यह आपकी विशम संख्या है तो median जो है वो माध्यक जो है यहाँ पर कैसे निकलेगा एन प्लस वन बाई टू एन कितना है पंदरा पंदरा प्लस एक सोला बटे दो कितना हो जाएगा आठवर टर्म अगर देखे तो एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ तो यहाँ पर आपका median कितना आ गया median आगया आपका 9 तो मैं यहाँ पर लिखूंगी कि median यहाँ पर मिरा आगया 9 और अब आपको क्या निकालना है mode निकालना है mode यानि कि जो आपका बहुलक होता है वे आपका निकालना है बहुलक क्या होता है ऐसा कोई number जो सबसे ज़्यादा बार repeat हुआ है तो आठ यहाँ पर तीन बारा है तो आठ जो होगा इसका बहुलक होगा अब आपके पास तीनों चीज़े आ गई तो तीनों चीजों का आपको क्या निकालना है इसका माध धी निकालना है यान कि मीन निकालना है यान eccentric को क्या है तेरा नॉ और ओर आट को आप जोडना तेरा आठ और नौ को अगर आप जोड़ेंगे तो यहां पर आएगा तीस तीस डिवाइड बाइ तीन कितना हो जाएगा यहां पर हो जाएगा दस जो कि आपको कौन से option मिल रहा है यह आपको C option मिल रहा है इसके अलावा next question अब मैं आपके साथ यहां पर discuss करती हूं जिसके अ जो उसके उपर यहां पर उसका जो cost price रहा होगा उसे 25 प्रतिशत जादा है अब यहां पर बोर रखा है if discount of 25% is given on the mark price अगर जो mark price है उसके 25% का discount दिया गया तो उसका price जो है कितना रहा होगा और इसमें उसको यहां पर हानी होगी या फिर आपको यहां पर loss होगा अब मैं आपके साथ इस question को यहां पर solve करूंगी अब इस question को solve करते हुए अगर आपको बहुत basic formula भी नहीं पता बट conceptual चीजे आप समझते हैं तो भी आप इस question को कर पाएंगे सबसे पहले तो यहां पर हम मान के चलेंगे कि cost price जो उस article का है वो रहा होगा 100 पे हम 100 पे मान के चल रहे ह और जो अंकित मूले है वो यहां पर क्योंकि यहां पर बोल रखा है कि जो अंकित मूले है उसमें जो मार्क किया गया 25 प्रतिशत जादा किया गया है तो अंकित मूले जो है MP जो है इसका कितना है यहां पर 125 है जो question में बोल रखा है इस हिसाब से यह वस्तू कितने में यहा तो आप कहेंगे कि 125 mark price हम यहाँ पर लिख रहे हैं और साथ यहाँ पर हम क्या करेंगे discount कितने प्रतिशत कर दिया गया 25 प्रतिशत तो सौम इसे 25 को minus करेंगे तो कितना आ जाएगा 75 आ जाएगा यह formula मैंने आपके साथ discuss किया था divided by 100 अगर आप इसे solve करेंगे तो यहाँ पर आ 93 रुपे की तो इतना तो आपको clear हो गया कि इसमें आपको यह दोनों case तो मिलेंगे नी कि एक तो आपको लाप तो होगा नी और साथ ना लाप ना हानी यह बाला case भी नहीं होगा क्यूंकि कुछ ना कुछ हानी तो होगी होगी अब loss कितने का हुआ है यह कैसे निकालेंगे आप तो loss निकालने के लिए आपको करना क्या है loss पर संग निकालने के लिए हम क्या करेंगे 100 में से यह जो selling price था इसको यहाँ पर minus करेंगे यह इसका सूत्र है और यहाँ पर हम भाग कर देंगे 100 से और क्यूंकि cp हमने 100 लिया था तो हम 100 यहाँ पर लगाएंगे अगर एक बटे चार जो है इस question का loss आएगा और छे एक बटे चार लॉस आपको कौन से option में दे रखा है बी option में दे रखा है तो देखिए अगर ऐसे question में आपके पास बहुत time नहीं question solve करेंगा इतना भी part आपने solve कर लिया तो दो option यहाँ पर आप eliminate कर पाएंगे अब देखिए य निकालने के लिए mode निकालने के लिए median निकालने के लिए बस आपको इस ascending order में रखके जो इसके सूतर हैं वो लगाने हैं और इस question को solve करके आपको बताना है कि इस question का क्या correct answer है अभी मैंने आपके साथ probability का concept भी हाँ पर discuss किया था तो इसके question भी जरख कर लेते हैं यहाँ प आपको बताना है कि इन में से कौन से ऐसे number होंगे जो कि यहाँ पर दो और तीन दोनों से divisible होंगे तो देखिए यह बड़ा task हो जाता है ऐसे question में कि आपको यहाँ पर ऐसे संख्या है पहले तो पतागर नहीं है कि कितनी होंगी जो कि यहाँ पर 27 से लेकर 79 के बीच में दो कि दोनों से भृइट होगी तो दोनों से भृइट होने वाले नंबर एक यह Measure 30 इस बाद एक हो जाएगा 36 बहूत कम नंबर ऐसे होंगे की जो दोनों से भृइट हो तो यह बहूत बड़ा टास्क भी 48 इसके अलावा हो जाएगा 42, 48 इसके अलावा next हो जाएगा 54 इसके अलावा 60 इसके अलावा 66 देखे यहाँ पर जो 2 की divisibility है दो के विभाज्यता का नियम तो बहुत आसान है वो तो देखके पता चलता है कि नंबर होगा या नहीं होगा 3 के लिए आप देख लीजिए sum of desert करके या oral तरीके से divide करके तो ऐसे आपको कितने संख्या यहाँ पर मिल जाएंगी 9 ऐसे संख्या मिल जाएंगी इनके बीच में जो की 2 और 3 दोनों से भी भाज्य हो अब आपको देखना है 27 और 79 की बीच में total कितने नंबर है तो यह नंबर ह कैसे निकलती है probability निकालने के लिए आपको करना क्या होता है कि जिस चीज के बारे में पूछा गया यानकी 9 संख्या ऐसी हैं जो कि 2 और 3 दोनों से भागूंगी और total कितने संख्या है आप इस सथाइस और 79 की बीच में 53 तो यहाँ पर probability कितनी आ गई यहाँ पर 9 by 53 आई राशी है जो कि यहाँ पर इंट्रस की फॉर्म में ली गई और अमाउंट जो है वो इतना यहाँ पर दिया गया वो भी कितने देर में वो भी यहाँ पर धाई साल में और कितने के दर पर यहाँ पर 10% के दर पर तो कितनी राशी यहाँ पर जो है वो नकद ली गई होगी य निकालने को बोल रहा है अब इस question में यहाँ पर आप देखेंगे कि जो time है वो आपको 2 साल अलग दे रखा है आधा साल अलग दे रखा है तो amount का formula आप लगा दीजिए amount का formula मैंने क्या बताया था principle और यहाँ पर 1 प्लस r divided by 100 और 2 साल को आप यहाँ पर अलग कर लिजी और यह यहाँ पर हम आधे साल को अलग कर लेंगे आधे साल को हम किस तरीके से लिख सकते हैं r divided by 2 r divided by 2 क्या होगा r by 200 हो जाएगा और क्यूंकि आधा साल है इसलिए इसके power भी लगाने के आपको जरूत नहीं है यहाँ पर amount आपको दे रखा है amount वाली value को हम बाद में use कर लेंगे हम इस साइड को यहाँ पर हम सॉल्व कर लेते हैं principle हमें पता ही निये तो principle को ऐसी रहने दीजिए यहाँ पर आएगा 10 बटे 100 कितना हो जाएगा यह हो जाएगा आपका यहाँ पर हो जाएगा आपका एक बटे 10 और एक बटे 10 को अगर आप लेंगे तो यहाँ पर काटेंगे तो यहाँ पर एक बटे 20 आएगा 20 के साथ अगर LCM लेंगे तो 21 बटे 20 यहाँ पर आजाएगा I hope यहाँ तक ही calculation तो oral तरीके साब यहाँ पर कर पाएंगे थोड़ा सा tough अगर आप कहलीजी इसके आगे का calculation आपको देखने को मिलेगा क्यूंकि A की value आपको यहाँ पर decimal में दे रखिए तो देखिए ऐसी question को इतना solve करने के बाद आप last में solve करिएगा इसमें नीचे वाली संख्याओं को आप multiply करेंगे तो यहाँ पर आजाएगा 2000 और उपर वारी संख्याओं को आप नीचे लेके जाएंगे तो यह आपके सामने इस तरीके से number आ जाएगा इसके बाद अगर आपके पास एक्जाम में टाइम कम बसता है तो आप इस question को last में solve करिए जब आप इससे complete solve करेंगे तो आपका जो final answer आएगा वो आएगा आपका बी option इसके अलावा next एक और question आप यहाँ पर देख सकते हैं यह भी range main mode का दिया गया है यह question भी आप लोग खुद हल करिएगा मैं उमीद करूँगी कि एक question आप यहाँ पर कर पाएंगे next question अब हम यहाँ पर solve करते हैं next question में हम लोगों को यहाँ पर बोल रखा है कि एक value है जिसमें जो कि if the value of x is 25 more than the value of y तो यहाँ पर इस तरीकी का percentage का question दे रखा है कि अगर एक value है जो कि 25 परसेंट जो है जादा है किसे y से तो y जो है कितना less होगा इस तरीकी का question अगर आपने कोई भी competitive exam के preparation किये तो आपने किया होगा 25 परसेंट को अगर मैं हाँ पर solve करूँ तो यहाँ पर आपके पास कितना answer आजाएगा अगर हम इसे normal तरीके से भी calculate करें तो आपके पास answer है यहाँ पर आजाएगा एक बटे चार तो simple सी बात है यहाँ पर मैंने लिख दिया x और यहाँ पर मैंने लिख दिया y यहाँ पर बोल रखा है if the value of x is 25% more than y यानकि अगर x के value जो है वो 4 है तो y के value क्या होगी वो 5 होगी यानकि इसमें 1 हमने यहाँ पर जोड दिया तो यहाँ पर बोल रखा है कि अब आपको बताना है कि y जो है x से कितना प्रतिशत कम है तो इनके बीच का gap कितना है इनके बीच का gap यहाँ पर एक और यहाँ पर हमें क्या पूछ रखा है then the value of y is less than the value of x कितना less than है x से तो x से कितना less है तो x के value कितनी है x के value है 5 तो एक बटे 5 अगर आप निकालते हो एक बटे 5 को अगर हम यहाँ पर परसंटेज में लिखते हैं तो यहाँ पर अगर आप 100 से multiply करके से solve करोगी तो यहाँ आपका 20% आएगा तो कभी भी आप यह मत सोचेगा कि x अगर यहाँ प तो आप overall भी इस question गान से हाँ पर कर पाओगे इसके अलावा एक और question है यहाँ पर supplement का यह topic में हाँ पर मैंने explain नहीं किया था भी supplement क्या होते हैं कि अगर दो angle का sum यहाँ पर 180 होता है तो और complement क्या होते हैं जो दो angle का sum आपका कितना होगा 90 होगा अब यहाँ पर यह concept आपको पता होना जिए अब बोल रखा है कि the sum of the supplement and the complement of angle x is कितना दे रखा हैंunya पे 240 यहाँ पे हम लोगों को दे रखा है यानि की अगर किसी x value का अपको यहाँ पर निकालना है अगर किसी x value का आपको यहाँ पर supplement और complement निकालना है संपूरक और पूरक निकालना है तो क्या निकलेगा एक निकलेगा आपका 180-X और एक निकलेगा आपका 90-X एक supplement और complement क्योंकि sum कितना होता है 180, 190 तो यहाँ पर बोल रखा है कि इनका sum क्या है इनका योग कितना है यहाँ 240 दे रखा है तो सबसे पहले आप X का मान निकाल लीजिए X का अगर आप मान निकालते हैं तो X का मान जो है यहाँ पर कितना आजाएगा 15 आजाएगा अगर आपके पास X का मान जो है वो आ गया तो 3X plus 20 में इसे प्रूट करिए तो 3 into 15 होता है आपे 45, 45, 45 में से 20 गया यहाँ पर answer आजाएगा 25 जो कि आपको यहाँ C option में मिल रहा है इसके अलावा यहाँ पर आप एक और question देखेंगे जिसमें आपको एक observation दे रखी है इस question को भी आप try कीजिए otherwise इस तरीके से आपको mean, mode, median से कई सारी question आपके सैट में यहाँ पर पूशे जाते है मैं उमीद करूँगी कि यह session आपको बसंद आया होगा इस session से आपने काफी सारे math के concept को यहाँ पर clear किया होगा आज की इस session में इतना ही अब मैं आप से मिलती हूँ अगले session में अगले topic के साथ, bye bye, take care